Hey everyone, welcome back to your favorite channel Adda247 9th and 10th। मैं हूं शिप्रा तिवारी। बहुत बहुत स्वागत है मेरे प्यारे बच्चों। कैसे आप सब लोग? उम्मीद कर रही हूँ बहुत अच्छे, बहुत ही अच्छे, बहुत ही शानदार होंगे। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी है आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की जबानी बेटा। सो, कहानी कुछ ऐसी कि दशहरा आपने मना लिया हुआ, रावण वावण जला लिया हुआ, कोई टेंशन नहीं होगी। दो तीन दिन से मैम के लेक्चर्स इसलिए नहीं आ रहे थे क्योंकि मैम की तबीयत थोड़ी नासाज थी। शक्ल देख के अभी भी आपको लग रहा होगा कि उतनी अच्छी नहीं है, पर मैंने सोचा कि बच्चों का लॉस नहीं होना चाहिए, तो मैंने सोचा कि लेक्चर तो बनाना पड़ेगा चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। फिर I was scrolling in the first video of the how do organism reproduce, तो उसमें एक बच्चे ने मुझे लिखा, मतलब आप तो मेरे बच्चे हो, फैमिली जैसे हो, तो मैं शेयर करना तो बनता है। तो उसने एक बच्चे ने लिखा कि मैम आप पहले अपने जो है तो पहले वाले अपने वीडियो देखिए, that time you are so funny. तो बेटा मैं अभी भी तो फनी हूँ, अभी मेरे कोई सींग थोड़ी आ गए यार। बस बात ये होती है कि अब मेरा जो फोकस होता है वो जनरली ऐसा होता है कि कम समय पर ज़्यादा कंटेंट दूँ, हमेशा वीडियोस का लेंथ छोटा रखूँ, पर इन्फॉर्मेशन इतनी ज़्यादा होनी चाहिए कि जिसकी कोई लिमिट ना हो। तो ये मेरा आजकल एजेंडा हो गया है, पर फन में कोई कमी नहीं होगी because you are studying with Shipra ma'am. Okay, so आज बेटा हम लोग पढ़ने, सो फर्स्ट वीडियो में what we have covered, first video में हम लोगों ने क्या क्या कवर किया एक बार अपन डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट वीडियो में अपन ने ओवरव्यू डिस्कस किया कि इस चैप्टर में हमने पढ़ना क्या क्या है। दूसरे वीडियो में हम लोगों ने कवर किया कि do organism have ability to create their exact own copies. फिर हमने पढ़ा वेरिएशन और वेरिएशन के क्या इंपॉर्टेंस होते हैं उनके बारे में। सेकंड वीडियो जिनको नहीं पता है how do organism reproduce कब से शुरू हुआ, बेटा शुरू हो चुका है दशहरा के पहले से, है ना। तो कोई गुंडा कान नहीं हिलाएगा कि मैम कहाँ है, तो सारे लोग ये जान लीजिए, दो लेक्चर उसके ऑलरेडी हो चुके हैं। तीसरे लेक्चर में हम बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन, जिसमें हम जिस रिप्रोडक्शन के बारे में डिटेल में बात करेंगे वो है Asexual Reproduction. ठीक है बच्चों, तो ये दो चीजें हम लोग बात करने वाले हैं। बहुत ही आसान सा है, बहुत ही आसान मेथड है, कम समय पर ज्यादा चीजें मिलेंगी आपको, बिल्कुल शानदार तरीके से, बहुत प्यारे तरीके से आपको पढ़ा देंगे। पीडीएफ आपको Adda247 9 10 10 का Telegram Channel है, वहां पे आपको मिल जाएगा हैंड रिटन नोट्स, तो उसकी भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो चलो भैया जी शुरू करते हैं। रिप्रोडक्शन क्या होता है, पहले वीडियो में ही हम ये समझ गए थे कि रिप्रोडक्शन क्या होता है। रिप्रोडक्शन वो प्रोसेस होता है जिसमें कोई भी इंडिविजुअल अपने जैसे बच्चे पैदा करता है। अपने जैसे का मतलब ये होता है कि एग्जैक्टली उसकी तरह नहीं दिखेंगे, पर ऐसा भी नहीं होगा कि गधे का बच्चा जो है तो वो घोड़ा पैदा हो गया। अगर ऐसा होता भी है ना बच्चों, तो ऐसे इंडिविजुअल सर्वाइव नहीं कर पाते। जैसे कि गधे और घोड़े का बच्चा खच्चर होता है, पर वो सर्वाइव नहीं कर सकता है ना। खच्चर को कभी भी आपने बच्चे पैदा नहीं करते देखा होगा, खच्चर को इंग्लिश में कहते हैं म्यूल, तो म्यूल कभी भी बच्चे पैदा नहीं कर सकता है। तो अगर आप किसी दो डिफरेंट स्पीशीज के बीच में रिप्रोडक्शन कराने की कोशिश भी करें ना, तो कभी भी वो पॉसिबिलिटी है ही नहीं, कुछ एंडा बेंडा पैदा ही हो जाएगा जिसका कोई मतलब नहीं होगा। तो हमेशा जब भी हम रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो हमेशा रिप्रोडक्शन का मतलब ये होता है कि it is the ability of an organism to produce the young ones, और वो बिल्कुल उसके जैसा ही दिखना चाहिए। अब एग्जैक्ट कार्बन कॉपी नहीं होगा, कारण क्या है वो मैंने आपको लास्ट वीडियो में पढ़ा दिया है कि क्यों माँ बाप के बच्चे एग्जैक्टली माँ बाप की तरह नहीं दिखते, पर हाँ तेरी झलक जुल्फी, मतलब कि माँ बाप की झलक बच्चे में जरूर दिखाई देती है। समझ में आ गई बात? डन है इतनी बात। अब मैं, अब कोई बच्चा मुझे कमेंट करके पूछेगा madam what about the identical twins? बेटा आइडेंटिकल ट्विंस की बात जब हम फर्टिलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे वहां पे आपको मैंने मोनोजाइगोटिक ट्विंस, डाइजाइगोटिक ट्विंस, ये सब के बारे में बताना है, तो स्ट्रेस नहीं लेना है अपने को, आसानी से सब कुछ समझ में आएगा। तो बेटा जी, लल्ला जी, नन्हो जी, मुन्नो जी, मेरे आंखों के तारो जी, चांद सितारो जी, गुरे गुलजारो जी, ध्यान से सुनना मेरी बात। तो रिप्रोडक्शन आप समझ गए क्या होता है। रिप्रोडक्शन दो प्रकार का हो सकता है। देखो भैया, हर प्रकार का ऑर्गेनिज्म एक जैसा जब दिखता नहीं, एक जैसा बिहेव नहीं करता, तो रिप्रोडक्शन भी उनके टाइप उनके में अलग अलग होना चाहिए। तो जिस कुंचम कुंचम ऑर्गेनिज्म को जनरली आप नेकेड आई से नहीं देख पाते, उन्हें हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहते हैं, और जनरली उनके में Asexual Reproduction पाया जाता है। तो जितने भी लोअर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, लाइक बैक्टीरिया हो गए, मेनी ऑफ द फंगस हो गए, ठीक है, जैसे कि बहुत सारे इवन एल्गीज भी जो होते हैं Asexual Reproduction करते हैं, वैसे ही आपके प्रोटोजोअन्स हो गए। तो बहुत सारे ऑर्गेनिज्म जो कि छोटे होते हैं, लेस डेवलप होते हैं, मल्टी सेलुलर होने के बावजूद Asexual Reproduction करते हैं। तो छोटे मोटे ऑर्गेनिज्म जो होते हैं जिनमें ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं होता, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन इतना डेवलप्ड नहीं है, उनके में Asexual Reproduction पाया जाता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है ये इनके में हायर डेवलप ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है, जैसे कि बर्ड्स में, मैमल्स में, रेप्टाइल्स में, एम्फीबियंस में, इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। और अगर मैं बात कर रही हूँ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बेटा जी, तो स्पर्म होना चाहिए, ओवा होना चाहिए, बिना गैमीट बनाए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं हो सकता है। लास्ट क्लास में भी हम लोगों ने पढ़ा था स्पर्म एंड ओवा के बारे में। तो जब तक आपके पास सेक्सुअल रिप्रोडक्शन अगर आप चाहते हो तो स्पर्म एंड ओवा मांगता है, इसमें कुछ नहीं चाहिए, इसमें सिर्फ इंडिविजुअल होना चाहिए, एक ऑर्गेनिज्म है, दो बना लेंगे, नो गैमीट फैमीट चाहिए। क्लियर है इतनी बात? सो, आपको रिप्रोडक्शन सिस्टम जो होता है या रिप्रोडक्शन बेसिकली हम बात कर रहे हैं, वो दो प्रकार का होता है, एक होता है एसेक्सुअल, दूसरा होता है सेक्सुअल। तो Asexual Reproduction किसमें पाया जाता है बोलो? लोअर ऑर्गेनिजम्स में। किसमें पाया जाता है राजा बेटा? ये पाया जाता है लोअर ऑर्गेनिजम्स में। लोअर ऑर्गेनिज्म मैडम क्या लोअर पहनते हैं वो? अरे नहीं रे, ठीक है। किसमें पाया जाता है? ये पाया जाता है बैक्टीरियाज में, बैक्टीरियाज में ये पाया जाता है प्रोटोजोअन्स में। मैडम ये प्रोटोजोअन का होता है, प्रोटोजोअन उसमें मलेरियल पैरासाइट वगैरह आते हैं बेटा, ठीक है। ये पाया जाता है एल्गी में, ठीक है, ये पाया जाता है फंगस में, तो ये इन सब में ये पाया जाता है। क्या ये कोई गैमीट बनाएगा मैडम जी? ना ना, ये कोई गैमीट नहीं बनाएगा, नो गैमीट फॉर्मेशन। क्लियर है? क्या मैडम जी ये गैमीट बनाएगा? यस, यहाँ पर गैमीट का फॉर्मेशन होगा। क्लियर है? इसमें गैमीट का फॉर्मेशन होगा। डन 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 डारा। क्लियर है इतनी बात? तो Asexual Reproduction, Asexual Reproduction के अंदर वो ऑर्गेनिज्म आते हैं जो गैमीट नहीं बनाएंगे, वो ऑर्गेनिज्म आते हैं जो छोटू होते हैं, जिनका बॉडी इतना डेवलप्ड नहीं होता, बेचारे अभागे लोग हैं यार, इनको नहीं मिलता सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इनके में क्या है, ये डेवलप्ड लोग हैं और इनके में गैमीट बनता, बकायदा स्पर्म बनेगा, ओवा बनेगा, दोनों सेल फ्यूज करेंगे, उसके बाद सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। तुम मुझे बताओ लल्ला, किसमें आपको बदलाव दिखेगा? इसमें क्या आपको कोई बदलाव दिखेगा? तो इसमें आपको नो वेरिएशन दिखाई देगा। अब ऐसा सुनो मेरी बात, इधर सुन लो मेरी बात, है ना, कान खोल के। लोग ऐसा कहते हैं कि Asexual Reproduction में कोई वेरिएशन नहीं होता, पर ये बात बिल्कुल गलत है बेटा, क्योंकि आप लोगों ने भी पढ़ा है कि जब जब डीएनए कॉपी होगा और नेक्स्ट जनरेशन में जाएगा कुछ ना कुछ परसेंटेज ऑफ एरर होगा, पर क्योंकि इसमें दो गैमेट मिल नहीं रहे हैं तो जो एरर होगा वो बहुत दिन के बाद दिखाई देगा। ई में तो नेक्स्ट जनरेशन में दिखाई देगा बेटा, है ना, जैसे कि स्पर्म एंड ओवा मिले किसी मम्मी पापा के तो बच्चा पैदा हुआ, तो नेक्स्ट जनरेशन में ही आपको बदलाव दिखेगा। इसमें क्या है कि वेरिएशन होने में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि दो डिफरेंट इंडिविजुअल मिल ही नहीं रहे हैं, तो इसमें आपको नो वेरिएशन और वेरिएशन दिखेगा भी तो बहुत देर बाद। इसमें तो वेरिएशन बेटा जी कंफर्म है, समझ में आई बात, वेरिएशन होगा, क्लियर है इतनी बात, डन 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 डन। तो Asexual Reproduction किसमें पाया जाता है, किसमें वेरिएशन होगा, किसमें वेरिएशन नहीं होगा, इस स्लाइड में हमने इतनी बात सीखी। I hope this is confirm to you guys. आगे बढ़ जाएं, बोलो ना, ठीक है, आ जाओ। अब देखते हैं, अब डिटेल से शुरू करते हैं भैया जी, समझ गए। अभी एसेक्सुअल को डिटेल से पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे वेजिटेटिव प्रोपगेशन, फिर हम पढ़ेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्लांट का, फिर एनिमल का, बस यार बस, ठीक है। तो Asexual Reproduction में क्या होता है, ध्यान से सुनिए। एसेक्सुअल, ठीक है, एसेक्सुअल का मतलब क्या होता है? एसेक्सुअल मतलब no sexual involvement, no sexual intercourse, no sex gametes, कुछ नहीं बनेगा यार, ठीक है। तो Asexual Reproduction में क्या होता है, यहाँ पर न्यू इंडिविजुअल जो होते हैं वो फ्यूजन ऑफ सेक्स गैमीट के अलावा जितने मेथड है उन सबसे बनेंगे, ठीक है भैया। इसमें स्पर्म एंड ओवा का फ्यूजन नहीं होगा, बाकी इस दुनिया में जितने मेथड होंगे उसके अलावा उन सबसे ये बन सकते हैं। कौन कौन से मेथड है, रुको ना, है ना, बिल्कुल जो है मुंडी पे ही चढ़े रहोगे क्या, बता रहे हैं अभी, ध्यान से सुनो। तो Asexual Reproduction में इंडिविजुअल कैसे पैदा होता है, without the fusion of gamete. अब without the fusion of gamete तो मैडम कौन से मेथड से, जाने जा, जाने रहिएगा इस एपिसोड में, इस धारावाहिक में आप बैठे रहिए, आपको पता चलेगा, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसमें सेक्स, सेक्सुअल गैमीट्स का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। गैमीट मतलब क्या होता है बच्चों, गैमीट मतलब स्पर्म एंड ओवा। अब आपको मैंने लास्ट क्लास में पढ़ाया था, ध्यान से सुनना, समझ, समझ लीजिए यहाँ पे गैमीट, ध्यान से सुन लो यहाँ पे, है ना, कोई गुंडा कान नहीं हिलाएगा कि ई का होता है गैमीट, ना ना, ठीक है। तो बेटा जी ये होता है स्पर्म, ठीक है, कौन बनाता है, मेल बनाता है। हालांकि इस ये वाला जो चैप्टर है इसमें आगे हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे भी, तो टेंशन नहीं लेना। अब आप लोगों को मैंने पढ़ाया था कि स्पर्म मदर सेल डिप्लॉइड होती है, उसके बाद ई में क्या करते हैं, मियोसिस, ठीक है। अब ये याद रखना कि मैं दोबारा मियोसिस की डिटेल नहीं बता रही हूँ, ठीक है। जिनको जानना है मियोसिस क्या है, वेरिएशन, इसके जस्ट पहले वाला लेक्चर आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाइए और देखिए। तो बेटा जी इसे ना स्पर्म मदर सेल से, मम्मी ही तो सब बनाती है, तो इको मान लेते हैं बेटा जी क्या, स्पर्म मदर सेल, और इसको क्या मान लेते हैं राजा बेटा, इसको मान लेते हैं ओवा मदर सेल। मदर ही तो बच्चों को पैदा करती है, तो अपनी सेल बच्चों को पैदा करने के लिए उसके लिए एक मम्मी ले लिए अपन ने। तो मियोसिस करने के दौरान हमको कितना स्पर्म मिलेगा? चार स्पर्म मिलेगा। मिलेगा कि नहीं मिलेगा? मिलेगा मैडम, मिलेगा, ठीक है, चार स्पर्म, और चार सारे हेप्लॉइड होंगे। हेप्लॉइड का मतलब स्पर्म मदर सेल के पास 46 क्रोमोसोम है और चारों स्पर्म के पास 23 23 होंगे, ठीक है। इस डिवीजन को हम कहते हैं मियोसिस, कि जब आपकी एक डिप्लॉइड सेल से चार हेप्लॉइड सेल मिलती हैं तो इसे हम कहते हैं मियोसिस। अब मैडम चार, अगर हम अगर हम 46 का आधा करते हैं तो 23 होता है, तो वो दो ही में जाएगा, दो में क्यों आया? तो इसके लिए आपको वेरिएशन वाला लेक्चर लगाना ही पड़ेगा कि कैसे ऑर्गेनिज्म एग्जैक्ट कॉपी प्रोड्यूस नहीं करते। ये आपको लास्ट वीडियो में मिलेगा, मैं यहाँ पे डिटेल में बात नहीं करूंगी। ओवा में भी मियोसिस होता है, ओवा में भी मियोसिस होता है, तो इसमें आपको एक हेप्लॉइड ओवा मिलता है, बाकी तीन मर जाते हैं। बाकी तीन क्यों मर जाते हैं ये आपको लास्ट लेक्चर में मिलेगा। तीन आपका एक ही सिर्फ बचता है, एक ओवा मदर सेल से सिर्फ एक ही ओवा बनेगा जो हेप्लॉइड होगा, बनेंगे तो चार पर तीन मर जाते हैं, एक फंक्शनल बचा। इसमें से कोई भी स्पर्म आके इससे फ्यूज कर जाएगा और ये ओवा ब-, ओ, ओ, ये ओवा हो गया, ये स्पर्म हो गया और बनेगा जाइगोट। ये बन गया जाइगोट। अब जाइगोट में बेटा जी ध्यान से सुनना, अब मियोसिस नहीं होगी, अब जाइगोट में होगी मेरे प्यारे बच्चों, आंखों के तारों सूरदास मत बना देना मुझे, माइटोसिस। माइटोसिस में पूरे बॉडी बनेगी और बॉडी की हर सेल कैसी होगी, टू एन ही होगी। मतलब इसमें क्या हुआ, टू एन सेल से दो टू एन सेल बनी, सारी टू एन सेल, इसको हम कहते हैं माइटोसिस। थोड़ा साफ साफ लिखूंगी, पैरों का इस्तेमाल कम करूंगी, है ना, ऊ, ऊ दादा, ठीक है। तो माइटोसिस होगा, माइटोसिस से पूरी बॉडी की सेल बनेगी और बॉडी की हर सेल डिप्लॉइड होती है, मतलब 46 क्रोमोसोम वाली होती है। तो आपको ये याद रखना है कि शरीर में गैमीट बनाने के लिए, गैमीट बनाने के लिए आपको 23 क्रोमोसोम चाहिए, और अगर आपको 23 क्रोमोसोम करना है तो आपको मियोसिस करना पड़ेगा। बॉडी की हर सेल बेटा, हर सेल, हर सेल, हर सेल, हर सेल, स्पर्म ओवा को छोड़कर जितनी भी सेल है, आंख की सेल, कान की सेल, मुंह की सेल, दांत की सेल, बाल की सेल, सबके पास 46 क्रोमोसोम होता है सिवाय स्पर्म एंड ओवा के। ऐसा काहे है मैडम? अब तुम खुद सोचो मेरे प्यारे बच्चों, अगर स्पर्म के पास भी 46 होता, ओवा के पास भी 46 होता, तो कितना बन जाता? 92। बताओ 92 क्रोमोसोम किसी सेल में हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते। इसलिए प्रकृति ने इंसान को वरदान दिया, तथास्तु, पहले तुम अपनी डिप्लॉइड सेल से चार हेप्लॉइड बनाओगे। हेप्लॉइड का मतलब इसमें सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम होगा, सिंगल सेट का मतलब 23 क्रोमोसोम होंगे। अब 23 स्पर्म के पास हो गए, 23 ओवा के पास हो गए, तो जब फ्यूजन हुआ तो जाइगोट के पास 46 हो गए। तो भैया क्रोमोसोम का लेवल मेंटेन रहा, हर सेल के पास 46 क्रोमोसोम होने चाहिए। पर अगर हम स्पर्म एंड ओवा को फ्यूज कराते हैं और अगर दोनों के पास 46 हुए राजा, तो भैया जाइगोट में क्या हो जाएगा? 92 क्रोमोसोम पॉसिबल है क्या बताओ तुम मुझे? 92 तो नहीं है। तो पहले बेटा इसको आधा कर लो और इसको आधा कर लो, अब आधे आधे को जोड़ोगे तो 46 बन जाएगा।
अब बेटा ई को ना आधा करना जाइगोट को, अब जाइगोट में तुम मियोसिस नहीं करोगे, अब तुम करोगे माइटोसिस। माइटोसिस वो डिवीजन होता है कि अगर मान लीजिए आपकी सेल टू एन है, अगर मान लीजिए आपकी सेल टू एन है तो इससे जो दो सेल बनेंगी ना बेटा वो भी टू एन ही होंगी, फिर इससे जो दो सेल बनेंगी ना बेटा वो भी टू एन ही होंगी। टू एन का मतलब क्या होता है राजा, मेरी आंखों की रानी हो भी, तो बच्चे ऑफेंड हो जाते हैं, मैडम आप राजा राजा क्यों बोलती हो, रानी क्यों नहीं बोलती हो। ये सब होंगी डिप्लॉइड। डिप्लॉइड का मतलब क्या है बच्चों, डिप्लॉइड का मतलब है 46 क्रोमोसोम वाली, और ये डिवीजन क्या कहलाएगा बच्चों, ये कहलाएगा माइटोसिस। अब पता है तुम्हें सबसे बड़ी समस्या ये है कि रिप्रोडक्शन में यही नहीं समझ में आता। बस मेरे प्यारे बच्चों ये याद रखना कि स्पर्म बनाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं क्या, मियोसिस। स्पर्म बनाने के लिए कौन सा डिवीजन बेटा जी, मियोसिस। ओवा बनाने के लिए कौन सा डिवीजन बेटा जी, मियोसिस। बाकी सारी सेल में डिवीजन कौन सा होता है, माइटोसिस। पूरी सेल की, पूरी बॉडी की सेल में क्या होगा, 46 क्रोमोसोम, सिर्फ स्पर्म एंड ओवा को। क्यों ऐसा बेटा, देखो मैडम जो पढ़ा रही है ना वो यूनिवर्सल सत्य है राजा, ये याद रखना। आज नहीं तो जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शुरू करेंगे तो पहला लेक्चर यही है कि क्यों आधा करना है भाई, 46 46 क्यों नहीं फ्यूजन करवा देते, क्योंकि बेटा 92 क्रोमोसोम तो तुम्हारी बॉडी की सेल में होनी ही नहीं चाहिए, इसलिए इसको आधा आधा करना होता है। ठीक है, समझ में आई बात। तो Asexual Reproduction की अगर मैं बात करूं तो मान लीजिए कि ये है एक हमारी कोई सेल टू एन, तो अगर मुझे इसका Asexual Reproduction करना है, गैमीट नहीं बनाना, तो कौन सा डिवीजन करोगे, माइटोसिस। माइटोसिस से ये दो सेल बन गई, ले लो, ये दो डॉटर सेल बन गई। समझ में आ गई बात, क्लियर है इतनी बात। तो जिनको गैमीट नहीं बनाना है, जिनको स्पर्म नहीं बनाना है, जिनको ओवा नहीं बनाना है, उनको क्या करना है, माइटोसिस। करते जाओ, माइटोसिस करते जाओ, करते जाओ। पर जिनको गैमीट बनाने हैं और गैमीट बना के फ्यूजन करना है, उन्हें क्या करना पड़ेगा, मियोसिस। क्लियर है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्वमेंट ऑफ गैमीट होता है। इसमें एक कहाँ से बनते हैं भाई गैमीट, कहाँ बनता है, टेस्टिस में मेल गैमीट और ओवरी में फीमेल गैमीट बनता है। ठीक है, आगे बढ़ जाए। Asexual Reproduction अब हम डिटेल में बात कर रहे हैं। ठीक है, Asexual Reproduction, जब तुम्हें दो डिफरेंट गैमीट ही नहीं चाहिए है तो दो डिफरेंट पेरेंट क्यों चाहिए, बिल्कुल नहीं चाहिए। इसमें एक ही पेरेंट जो होता है सर्वव्यापी होता है, सर्वे सर्वा होता है। भगवान ने बोला ले तथास्तु, तू ही है एक इंडिविजुअल, तू एक एकमात्र आदमी, तेरे अंदर सारी शक्तियां समाई है, तू ही सारा काम अकेले करेगा। तो इसमें दो पेरेंट की बेटा जी जरूरत हमें बिल्कुल भी नहीं है, नन्ना तना। ठीक है, इसमें एक ही पेरेंट चाहिए, कोई गैमीट का फ्यूजन नहीं चाहिए, कोई जो है तो फर्टिलाइजेशन नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। ये बिल्कुल भी समस्याएं है ही नहीं कि एक लड़का लड़की ढोड़ो दोनों का फ्यूजन कराओ, नो, ऐसा कुछ नहीं चाहिए। एक इंडिविजुअल ही अपने आप से जब मन करेगा, फेवरेबल कंडीशन रहेगी, वो बच्चे पैदा कर सकता है। अब वो बच्चे लल्ला मुन्ना गोदी वाले नहीं होंगे, वो बात अलग है, पर एक ही पेरेंट जो है वो अपने बच्चे पैदा कर सकता है। पर किसमें होगा ये, क्या हमारे में हो सकता है? अब तुम सोचो, शिप्रा मैम यहाँ से चल रही है, टना टना टना, Asexual Reproduction करके दो शिप्रा मैम अचानक से चली, टना टना टना, आधे घंटे बाद देखा तो 200 शिप्रा मैम चलने लगी। ऐसा पॉसिबल है क्या? ऐसा होता तो फिर यूट्यूब में जै-, जैसे ही तुम शिप्रा मैम टाइप करते तो ऐसा होता, कौन सी Shipra ma'am, version 1, ओ वर्जन 2, ओ Shipra ma'am light, Shipra ma'am high, ये वाला। ठीक है, समझ में आई बात? तो Asexual Reproduction जो होता है ये हमेशा छोटे ऑर्गेनिज्म में, जैसे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है। कुछ प्लांट है जैसे कि एल्गी, एल्गी प्लांट के अंदर ही आता है, उनमें पाया जाता है, स्पॉन्जेस और हाइड्रा में पाया जाता है। ठीक है, जैसे कि स्टार फिश है, ध्यान सुनो, जैसे कि ये स्टार फिश है, स्टार फिश ने अपना ये वाला पार्ट काट के अलग कर लिया, ये क्या है, ये रीजनरेशन है, पढ़ेंगे इसके बारे में। अब आ जाओ मेथड शुरू करते हैं। अलग-अलग प्रकार के Asexual Reproduction दिए गए हैं। मैं यहाँ पे लिखती हूँ तो ज्यादा मजा आता है, क्यों लिखने में ज्यादा मजा आता है। क्या कहना है तुम्हारा इस बात पे? Asexual Reproduction क्या लिखेंगे? It is a type of reproduction where, where no involvement of gamete, no fertilization takes place, no need of gametes. Only one parent are capable or one parent is capable to producing, to produce new individual. ठीक है, तो Asexual Reproduction बेटा जी कितने प्रकार का होता है बताओ जल्दी से। Asexual Reproduction कितने प्रकार का होगा बच्चों? Asexual Reproduction फॉलोइंग टाइप्स का हो सकता है। नंबर वन, नंबर वन क्या होता है बच्चों, जल्दी से बोलो। नंबर वन क्या, क्या पढ़ेंगे जल्दी से बताओ। नंबर वन हम पढ़ेंगे फिजन। ठीक है, फिजन के पा-, फिजन के आसपास फिर हम क्या पढ़ेंगे? फिजन के आसपास हम लोग पढ़ेंगे बडिंग। बडिंग के बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे? रीजनरेशन। ठीक है, यहाँ पे इसको काट दूं। ठीक है, इसके बाद क्या पढ़ेंगे बेटा जी? रीजनरेशन। ठीक है, रीजनरेशन। रीजनरेशन के बाद हम क्या पढ़ेंगे राजा जी? फिर हम पढ़ेंगे फ्रैगमेंटेशन। और कुछ बचो का बचा है फ्रैगमेंटेशन। ठीक है, फिर हम आज के लेक्चर की बात कर रही हूँ। फ्रैगमेंटेशन के बाद हम क्या पढ़ेंगे? Fission, budding, regeneration, fragmentation, spore formation. Spore formation clear है, समझ में आ गई बात? स्पोर फॉर्मेशन क्लियर। अब मेरे प्यारे बच्चों, ये तो आज के लेक्चर में हम कवर करेंगे, पर आपको एक बात और समझनी जरूरी है कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन ये भी इसी के अंदर आता है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी इसी के अंदर आता है बेटा जी, Asexual Reproduction के अंदर, जो कि प्लांट में पाया जाता है। और प्लांट टिश्यू कल्चर, ठीक है, प्लांट टिश्यू कल्चर ये भी इसी टॉपिक के अंदर आता है, पर ई लोगों को हम लोग करेंगे नेक्स्ट क्लास में कवर। क्लियर है? तो आज का एजेंडा हमारा है ये, ठीक है, डन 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 डन। अब मैम थोड़ा सा चार्ट बना देगी, चार्ट को अपन लास्ट में कवर करें क्या? इसको अपन लास्ट में पूरा अच्छे से समझ लेंगे, ठीक है, आ जाओ, बस याद रखना। तो ये हमारी लिस्ट है बच्चों जी, जो आज हमें कवर करना है। फिजन कवर करेंगे, fragmentation, regeneration, budding, spore formation, ये अपन कवर करेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, क्योंकि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन प्लांट के बारे में बात हो गई ना, तो उसको अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। आ जाओ भैया, सुंदर कहानी, सुंदर सुंदर डायग्राम शुरू करें। फिजन क्या होता है? फिजन तुम लोगों ने कभी न्यूक्लियर फिजन के बारे में सुना है क्या यार? तुम लोगों ने सुना है कि एक इसके न्यूक्लियर फिजन हुआ तो उसमें हम लोगों ने इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की बम्बार्डिंग की तो कुछ चीजें फट गई, फट कर अलग हो गई। तो फिजन का मतलब क्या होता है basically? Let me drink some water. तो फिजन का मतलब क्या होता है बेटा जी कि हम एक सेल से दो डिफरेंट सेल्स बनाए, दो सेल्स बनाए और वो दोनों डॉटर सेल्स जो होंगी वो पेरेंट की तरह ही दिखाई देंगी, क्योंकि आपको भी पता है कि Asexual Reproduction में दो लोगों की जरूरत तो है ही नहीं, ये अकेले ही सर्वव्यापी है, ये वन मैन आर्मी है, ठीक है। अब चलो बेटा जी हम एक सुंदर सो अमीबा बनाता है, बनाश्चे, ठीक है, ये सुंदर अमीबा है, ठीक है। ये अमीबा का क्या है, न्यूक्लियस है, तो भैया जी मुझे तो न्यूक्लियस से ही मतलब है, ठीक है। अब ये अमीबा क्या करना चाहता है, बाइनरी फिजन, ठीक है, पहले फिजन करना चाहता है, ध्यान से समझना, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, तो फिजन में क्या करेगा, सबसे पहले ये थोड़ा सा इलोंगेट होगा। क्या होगा बच्चों, इलोंगेट, दिख रहा है आपको? तो इसका बेटा जी न्यूक्लियस भी इलोंगेट होगा। बोलो होगा कि नहीं होगा? होगा मैम, बिल्कुल होगा। इसकी आंखें भी दूर दूर चली जाएंगी, चली जाएंगी कि नहीं चली जाएंगी? ओ कैसा लग रहा है। <laughs> फिर उसके बाद क्या होगा कि ये थोड़ा सा ऐसे करके ना थोड़ा सा दबने लगेगा, ये ऐसे करके, ये देखो ऐसे करके दबने लगेगा, तो न्यूक्लियस भी ऐसे करके दबने लगेगा, ठीक है। फिर धीरे से आप देखोगे कि ओ दादा ई में तो दीवार बन गई है, ठीक है, ये हो जाएगा। और कुछ समय के बाद आपको ये ऐसा दिखाई देने लगेगा। Let me label this diagram, चलो आ जाओ। तो ये है न्यूक्लियस, ठीक है, यहां पर क्या हुआ, इलोंगेशन ऑफ सेल। यहां पर क्या हुआ बच्चों जी, यहां पे हुआ इलोंगेशन ऑफ सेल, ठीक है। तो न्यूक्लियस भी इलोंगेट हुआ, न्यूक्लियस भी इलोंगेट हुआ, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखोगे यहां पर क्या बना, डिवीजन प्लेन है ये, यहां से डिवीजन स्टार्ट हो रहा है, यहां से ऐसा घुस गया, ठीक है। ये डिवीजन प्लेन है, ये है कॉन्स्ट्रिक्शन जहां से डिवीजन स्टार्ट होगा, कॉन्स्ट्रिक्शन जहां से डिवीजन स्टार्ट होगा, डन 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 डन। और ये देखो ये बन गया है सेप्टा, अलग हो गया। और यहाँ पर ये आपको क्या दिख रहे हैं बच्चों, ये है डॉटर न्यूक्लियाई, ठीक है। दो बीच में दीवार बन गई, दो डॉटर न्यूक्लियाई बन गए। और अगर यहाँ पर देखोगे तो ये बन गए हैं टू डॉटर अमीबा, ला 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 ला। इनका जीवन सिद्ध हो गया है, इन्होंने दो बच्चे पैदा करके रख दिए, ठीक है। अब देखो अगर ध्यान से समझोगे, दो डॉटर न्यूक्लियाई में जो जो सेल ऑर्गेनल होंगे वो भी सेम टू सेम होंगे। दो सेल ऑर्गेनल, यहाँ पर भी सेल ऑर्गेनल बच्चों और यहाँ पर भी सेल ऑर्गेनल होगा। समझ में आ रही बात? अब तुम देखो राजा, मेरे प्यारे बच्चों, मेरे आंखों के तारों, कि ये जो पेरेंट अमीबा है, ध्यान से समझोगे, ये जो पेरेंट अमीबा है, पेरेंट अमीबा, ये जो पेरेंट अमीबा है इससे कितने सेल बने हैं? मैडम जी दो बने हैं, एक ये बना है, एक ई बना है, ठीक है। तो कितने बन रहे हैं? दो बन रहे हैं। ये मेथड है फिजन कि आपने बीच में से भम से मारा और दो तोड़ दिए। अब तुमको जो है कुल्हाड़ी लेके नहीं मारना है इसको, ये अपने आप डिवीजन कर देते हैं जब इनका साइज बहुत बड़ा हो जाता है। तो अभी ये हंस रहे हैं, ई ही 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 ही, हम तो डिवाइड करेंगे, फिर ये लंबे हो जाते हैं ई, तो न्यूक्लियस भी लॉन्गेट हो जाता है। फिर ये बीच में से ये है डिवीजन प्लेन कॉन्स्ट्रिक्शन, मतलब एक धसाव बनता है तो न्यूक्लियस में भी धसाव बनता है। फिर न्यू धसाव जो है देखो सेल मेम्ब्रेन अंदर घुसती है, बाद में सेल मेम्ब्रेन जुड़ जाती है और न्यूक्लियस दो अलग अलग हो जाते हैं। यहाँ पे सेल मेम्ब्रेन दब रही है, देखो ध्यान से, यहाँ पे सेल मेम्ब्रेन क्या हो रही है, दब रही है, ठीक है बेटा जी, आपको पता होना चाहिए, इतने तो मेरे को सूरदास सूर पंखा मत बना देना, मेरी नाक मत कटवा लेना, ये एनिमल सेल है और इसमें सेल वॉल होगी नहीं, ठीक है। तो बेटा जी क्या होगा, सेल वॉल दबेगी, दबते दबते सेल वॉल आपस में बीच में क्या करेगी, देखो ऐसा है, ध्यान से सुनो, आ, कैसे बताऊं मैं, देखो मान लो कि ये रबड़ बैंड है, ठीक है, okay let me explain this. मान लो ये रबड़ बैंड है, पहले ये अमीबा है, सुंदर सा अमीबा, फिर ये बाल लगे यार, तुम लोग मुझे कुछ रेमेडी बताओ यार, बाल वाल इतने झड़ने लगे मेरे। तो सबसे पहले क्या होगा, अमीबा इलोंगेट होगा, ठीक है, इलोंगेट होने के बाद बीच में से दबेगा, मतलब ऐसा इलोंगेट हो गया, फिर यहाँ से दबेगा और यहाँ से दबेगा, बाद में ये दोनों क्या होंगी, सेल मेम्ब्रेन इस तरीके से जुड़ जाएंगी और आपको बेटा जी दो अमीबा, एक अमीबा ये और दूसरा अमीबा ये मिल जाएगा और अलग हो जाएंगी सेल्स। तो बीच में दीवार बनाने का काम कौन कर रहा है, सेल मेम्ब्रेन कर रही है। तो ऐसे घुसती गई घुसती गई घुसती गई, जुड़ गई और उसने दोनों न्यूक्लियस को अलग कर दिया और दो डॉटर अमीबा आपको मिल गए। तो फिजन का मतलब क्या होता है कि पेरेंट सेल से डॉटर सेल बनाइए, पर अगर आप एक पेरेंट सेल से दो डॉटर सेल बना रहे हैं बच्चों, तो ई को हम कहते हैं बाइनरी फिजन, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं बच्चों, इसको हम कहते हैं बाइनरी फिजन, ठीक है, बाइनरी फिजन, क्योंकि एक डॉटर सेल से आप दो, एक पेरेंट सेल से दो डॉटर सेल बना रहे हो। डन डन डन, ठीक है। अब आओ बच्चों, ठीक है, तो फिजन क्या होता है, सबसे कॉमन मेथड होता है, किसमें किसमें पाया जाता है, बैक्टीरिया में पाया जाता है, ईस्ट में पाया जाता है, डायटम्स में पाया जाता है, माइकोप्लाज्मा में पाया जाता है, प्रोटोजोअन्स में पाया जाता है। पर तुमको कौन सा याद रखना है, सिर्फ दो चार याद रख लो बस, ठीक है, समझ में आई बात। अब ध्यान सुनो, मैं एक और चीज बताती हूँ, ध्यान से सुनना। फिजन जरूरी नहीं है, देखो अमीबा का ना, अमीबा का तो कोई शेप वेप है ही नहीं जीवन में, अमीबा का क्या शेप है, कोई शेप ही नहीं है, ठीक है। फिजन के एग्जाम्पल्स पहले मैं लिखना चाहूंगी, क्योंकि स्लाइड में जो लिखे हैं मैडम वो तो हमें ऐसा लग रहा है कि हमारे मुंह पे कोई बम फेंक रहा है, बम फेंकने वाला काम नहीं करेंगे हम लोग, ठीक है। तो आओ बच्चों, मैं कुछ कॉमन से एग्जाम्पल तुम्हें लिखवाती हूँ, आ जाओ, देखो ध्यान से। सबसे पहले बेटा लिखो अमीबा, ठीक है, अमीबा तो जानते ही हम। फिर आप लिखिए थोड़ा सा पैरामीशियम, ठीक है, पैरामीशियम। पैरामीशियम के बाद बेटा जी आप लिखिए थोड़ा सा यूगलीना, ठीक है, यूग्लीना। यूग्लीना के बाद थोड़ा सा लिखिए आप लेशमानिया। लेशमानिया, लेशमानिया एक बीमारी कॉज करता है जिसका नाम है कालाजार। इसको हम कहते हैं डम डम ढीगा ढीगा मौसम भीगा भीगा डम डम फीवर, क्योंकि कलकत्ता में डमडम नाम का एयरपोर्ट है, वहां से सबसे पहले पेशेंट मिला था यहाँ का लेशमानिया का। बुखार होता है, इसमें काले पैचेस होते हैं। लेशमानिया के बाद क्या हो गया बच्चों आपका, एक और प्लाज्मोडियम। बेटा ये तो आपके एनसीईआरटी में दिया है, इसको कैसे भूल गई, ठीक है। तो ये प्लाज्मोडियम क्लियर है बच्चों। अब एक एक एग्जाम्पल में मैं आपको बताती हूँ कि बाइनरी फिजन कैसे होता है, ठीक है। यहाँ पर मल्टीपल फिजन का सिर्फ एक ही एग्जाम्पल है, वो है ये, ठीक है। बाइनरी फिजन का, फिजन का मतलब क्या होता है कि जब आप किसी पेरेंट सेल से डॉटर सेल बनाते हैं। अब अगर आप एक पेरेंट से दो डॉटर सेल बना रहे हो तो बाइनरी फिजन, बाइनरी नंबर होता है ना वन एंड जीरो, और अगर एक से बहुत सारी डॉटर सेल्स बना रहे हो तो मतलब मल्टीपल फिजन। अब अमीबा का देखो, अमीबा में डिवीजन कहाँ से होता है, डिवीजन अमीबा में डिवीजन कहाँ से होता है बेटा जी, एट एनी प्लेन। डिवीजन में कहीं से भी हो सकता है, मतलब अमीबा कहीं से भी बाइनरी फिजन कर सकता है यार, ठीक है। पर पैरामीशियम में कैसा होता है, देखो पैरामीशियम चप्पल जैसा होता है ना, तो पैरामीशियम में ऐसा डिवीजन होगा, ये देखो, तो दो पैरामीशियम बन जाएंगे आपके पास, क्लियर, ओके। तो इसको हम कहते हैं ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स कट रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया बच्चों, ट्रांसवर्स फिजन, ये हो गया बेटा जी ट्रांसवर्स फिजन, ठीक है। फिर उसके बाद आओ युगलीना में कैसा होता है, युगलीना और लेशमानिया में बिल्कुल एक जैसा होता है, तो मैं एक जैसा बनाती हूँ, ठीक है। उनके में ऐसा होता है, ठीक है, ये देखो उनके में ऐसी सेल डिवाइड होती है, लंबी, ऐसे लंबी लंबी, तो इनके में कौन सा पाया जाता है, लॉन्गिट्यूडनल फिजन, लॉन्गिट्यूड ट्यूड हो, हाय रे हाय रे हाय, स्पेलिंग से कोई बचाए, ये स्पेलिंग बायोलॉजी में क्यों आए, समझ नहीं आए, क्या कर जाए, हुई हुई हुई, लॉन्गिट्यूडनल फिजन, ठीक है। तो आप समझे बाइनरी फिजन जो होता है, ये, ये सब बाइनरी फिजन शो करते हैं बेटा जी। ये जितने एग्जाम्पल मैंने पैरामीशियम को छोड़कर ये सब बाइनरी फिजन शो करते हैं बच्चों, सारे, ऑल ऑफ देम शो लिख देती हूं मैं, अदरवाइज सारे बच्चे बोलेंगे हाय तौबा ई दादा का पढ़ा रही हैं। All the examples, all the examples shows, shows binary fission, her example binary fission show कर रहा है, हर एग्जाम्पल। पर ये कैसा शो कर रहा है, ये तो कहीं से भी बाइनरी फिजन शो कर देता है। अमीबा को तो तुम कहीं से भी बेटा यहां से दबा लो, ठीक है, उसको ऐसा दबा लो, कोई समस्या नहीं है। पर ये पैरामीशियम कैसा शो करता है, देखो तो ये कैसा शो करता है, कैसा भी, ठीक है। ये कैसा शो करता है, ट्रांसवर्स, ऐसा ही कटेगा पैरामीशियम। युगलीना कैसा शो करता है, लॉन्गिट्यूडनल। इसका मतलब ये है राजा कि अगर आप एक पेरेंट सेल से दो डॉटर सेल बना रहे हैं तो कुछ ऑर्गेनिज्म में उनका प्लेन कि कहां से वो डिवाइड होंगे वो डिसाइडेड होता है। जैसे पैरामीशियम में ऐसा, युगलीना और लेशमानिया में ऐसा, ठीक है। तो युगलीना और लेशमानिया में लंबा लंबा, पैरामीशियम में ऐसा ऐसा, क्लियर है। प्लाज्मोडियम तो मल्टीपल फिजन करता है, उनके बारे में तो मैं बात ही नहीं करना चाहती, ठीक है, मलेरिया फैलाते पापी, ठीक है। तो ये याद रखना है कि इसमें क्या होता है, फिजन एक कॉमन मेथड है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, बहुत सारे में पाया जाता है, मैंने आपको बताया।
इसमें क्या होता है, पेरेंट सेल जो होती है वो स्प्लिट हो सकती है या तो दो में या तो बहुत सारे डॉटर सेल में, ठीक है। दस फिजन को हम ये कह सकते हैं कि ये स्प्लिटिंग ऑफ ऑर्गेनिज्म है इनटू इनटू टू और more than two daughter cells. Clear है? आगे बढ़ जाए, Asexual Reproduction में फिजन दो प्रकार का हो सकता है, binary fission and multiple fission, ठीक है। इवन फिजन जो है बैक्टीरिया में भी शो होता है, ठीक है। तो देखो बच्चों कैसे बैक्टीरिया कर रहा है, ओ my God, ठीक है। बैक्टीरिया कैसे कर रहा है, ये देखो न्यूक्लियस डिवाइड हुआ, न्यूक्लियस डिवाइड होने के बाद सेल बीच में से दबी, दबने के बाद बीच में से सेप्टा बन गया, दो सेल अलग हो गई। अब आ जाओ बच्चों, मैं तुम्हें सिखाती हूँ क्या, बाइनरी फिजन। बाइनरी फिजन पढ़ लीजिए एक बार। बाइनरी फिजन में एक पेरेंट सेल दो स्मॉल डॉटर सेल में बनते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल है लेशमानिया, पैरामीशियम, यूग्लीना, अमीबा, बहुत सारे, ठीक है। अब आ जाओ राजा, मैं तुम्हें दिखाऊं। देखो यूग्लीना, देखो इर्रेगुलर बाइनरी तीन प्रकार का होता है। Number one irregular binary fission, number two transverse binary fission, number three longitudinal binary fission. Clear है? बाइनरी फिजन तीन प्रकार का, कान खोलकर सुनो और अपने दिमाग में बिठाओ, नहीं तो जीवन में कभी भी ये चीजें याद नहीं होंगी। और अगर आप ये सोचते हैं कि थ्योरी पढ़ लेने से आपको बायोलॉजी समझ में आएगी और आप सोचते हैं कि बायोलॉजी एक रट्टा मारने वाला सब्जेक्ट है, ना ना, कभी नहीं याद हो सकती है। तुमको बचपन से ही मैं आदत डलवा दे रही हूँ ताकि भविष्य में तुम्हें फायदे में रहो हमेशा। तो बेटा जी इर्रेगुलर बाइनरी फिजन का मतलब ये होता है कि कहीं से भी सेल डिवाइड हो जाए। ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन का मतलब होता है कि सेल यहीं से डिवाइड होगी, और लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन का मतलब सेल लंबी लंबी डिवाइड होगी। क्लियर है? समझ में आ गई बात? क्लियर? और हमेशा याद रखिए कि इर्रेगुलर में तो कोई ओरिएंटेशन डिसाइड नहीं, कहीं से भी ऑर्गेनिज्म दो भागों में कट सकता है, पर पैरामीशियम, यूग्लीना, लेशमानिया, इनके में प्लेन डिसाइड है कि पैरामीशियम ऐसे ही डिवाइड होगा और लॉन्गिट्यूडनल वाला लेशमानिया और यूग्लीना ऐसे ही डिवाइड होंगे। ठीक है बच्चों, अब आ जाओ मेरे आंखों के तारों, अब मैं तुम्हें समझाती हूँ मल्टीपल फिजन। आओ जरा, हो जाए मल्टीपल फिजन की कहानी। ओके, मल्टीपल फिजन। अब देखो बहुत सारे बच्चे लास्ट ईयर तक मुझसे पूछते रहे कि क्या अमीबा में मल्टीपल फिजन होता है। जी हाँ, एडवर्स कंडीशन में अमीबा भी मल्टीपल फिजन शो कर सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि वो नहीं शो कर सकता, बिल्कुल शो कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म सो आ जाओ। <clears throat> क्या है कि मैम अभी बीमारी से उठी है, लगातार खड़े खड़े तो I feel like, ठीक है, तो ऐसा अपनी मैम के साथ अपने करना नहीं, शांति से पढ़ते जाओ जो पढ़ा रही हूँ मैं। चलो आ जाओ। <clears throat> सो, एक बहुत ही पापी ऑर्गेनिज्म होता है जिसका नाम है प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम एक बीमारी कॉज करता है जिसका नाम है मलेरिया, है ना। मलेरिया आधे से अधिक लोगों को हो चुका है, मतलब अभी तक मुझे नहीं हुआ, भगवान टचवुड मुझे नहीं हुआ। तो मलेरिया एक बीमारी है जो फीमेल एनाफिलीज नाम की मच्छरनी के काटने से होती है, ठीक है। अब ये जो मच्छरनी है ये क्या करती है, किसी हेल्दी हेल इन्फेक्टेड इंडिविजुअल को काटती है, ठीक है, उसके बाद उसका खून चूस लेती है, उसके बाद तुमको आके काट देती है। तो इस मच्छरनी का काम क्या है? क्या मच्छरनी को मलेरिया हो रहा है? ना ना, ये मलेरिया आपको हो रहा है। तो ये क्या करती, कोई इन्फेक्टेड, मान लो भूषण को मलेरिया, मरा जा रहा है भूषण से, पर भूषण मान नहीं रहा है, यहाँ पे आया, आएगा बिल्कुल शूट करेगा। अब आके अगर कोई मच्छरनी जो है इसके मुंह में काट दे, ठीक है, मैं इसको मना कर रही हूँ, भूषण को मैंने बोला भी मान लो कि मलेरिया का टेस्ट करवा ले, नहीं तो मुझे भी मलेरिया हो जाएगा। अब भूषण को ये लग रहा है कि ये मैडम कैसे होगा, फैलने वाली बीमारी तो है नहीं। अब भूषण को क्या पता यार मलेरिया कैसे होता है, ठीक है, उनको कोई पता नहीं है, उसको पढ़ने लिखने में कोई इंटरेस्ट नहीं, पूरे दिन इंस्टाग्राम चलाता है वो। तो कुल मिला के ऐसे तुम्हें भी नहीं होना है ना बच्चे। तो आपको सुनो, मान लो उसको मलेरिया भरा पड़ा है, अब उस उसको मच्छरनी ने अगर आके काट लिया तो उसको ये लग रहा है कि मैडम को कैसे हो सकता है, पर मच्छरनी एक वेक्टर है बेटा, मच्छरनी क्या है, वेक्टर है, उसको काटेगी, फिर बाजू में कौन खड़ा, दीवारों पर जाके मुंह तो नहीं मारेगी भैया, वो कहाँ मुंह मारेगी, मेरे स्किन में ही मारेगी, अपना डंक घुसा देगी, मुझे हो जाएगा। तो बेसिकली मच्छरनी क्या है, एक वेक्टर है जो एक इन्फेक्टेड इंडिविजुअल से बीमारी के स्पोरोजोइट्स, स्पोरोजोइट्स क्या है, ये प्लाज्मोडियम ही है, उनका एक रूप होता है स्पोरोजोइट, वो आपके अंदर छोड़ देते हैं। समझ आई बात? अब सुनो, अब हुआ ऐसा कि अब मैं एक सुंदर मच्छरनी बनाना चाहती हूँ, बट I don't know कि मैं बना पाऊंगी या नहीं बना पाऊंगी। ये कुछ और ही बनती जा रही है मच्छरनी। ओ my god, it is looking like a Dracula, isn't it? ठीक है, तो मान लो ये मच्छरनी है, ठीक है, अब इस मच्छरनी ने मान लो कि काटा किसी के हाथ में, मान लो मेरे ही हाथ में काट लिया, हाथ बनाओ, ठीक है। अब ये मच्छरनी, मच्छरनी तो ऐसा लग रहा है कि पता नहीं कोई चुड़ैल है, तुम लोगों को कैसा लग रहा है बताओ, और ये चुड़ैल का हाथ है, ठीक है, तो यहाँ पर मान लो काट दिया, ठीक है। अब ये जो है इसने क्या किए, प्लाज्मोडियम को ऐसे छोड़ दिया, ठीक है, जिस रूप में छोड़ा है उसको छोड़ जाने दो। अब बेटा ये प्लाज्मोडियम जाकर तुम्हारे लीवर की सेल में घुस जाएगा, ठीक है, लीवर और आरबीसी में कहीं भी घुस सकता है, ठीक है। अब बेटा ये घुसा अंदर, थोड़ा सा मैं लीवर सेल को कोई और कलर से बनाती हूँ ताकि आपको डिफ्रेंशिएट हो पाए, ठीक है। तो ये मान लो लीवर की सेल या आरबीसी घुसी हुई है, इसके अंदर क्या है, एक भैया जी पहुंच गया आपका प्लाज्मोडियम का पैरासाइट, ठीक है। पैरासाइट समझते हो ना, पैरासाइट जो कि इन्फेक्शन कॉज करता है, ठीक है। ये है प्लाज्मोडियम, क्लियर है राजा, ठीक है। अब देखो कैसे मल्टीपल फिजन होता है, समझो बात को। अब बेटा इनको चंडाली चलेगी, हम इस लीवर सेल के सारा न्यूट्रिशन खा जाएंगे, या पर लीवर सेल का सारा न्यूट्रिशन खाओगे कैसे आप? यहीं पे तो आपको समझना है। तो बेटा जी ये क्या करेगी, ये सिर्फ अपना न्यूक्लियस डिवाइड करना शुरू करेगी। देखो ये जो न्यूक्लियस पड़ा है ना अंदर, ये जो दिख रहा है प्लाज्मोडियम के अंदर ये न्यूक्लियस, इसमें साइटो सेल मेम्ब्रेन डिवाइड नहीं हो रही है, सिर्फ क्या हो रहा है, मल्टीपल न्यूक्लियर डिवीजन, सिर्फ न्यूक्लियर डिवीजन होता जा रहा है, सिर्फ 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 सिर्फ, ठीक है, मल्टीपल न्यूक्लियर डिवीजन। यहाँ पे लिखेगी मैम अभी आपकी, यहाँ पे क्या हो रहा है, मल्टीपल न्यूक्लियर डिवीजन, ठीक है। क्या है बच्चों, आए रब्बा, ठीक है, ये क्या है बच्चों, this is the multiple nuclear division, done. अब न्यूक्लियर डिवीजन बेटा इसका एक टर्म होता है जिसको हम कहते हैं कैरियोकाइनेसिस। आज बता दिया है, दोबारा मैम अब नहीं बताएगी। जिसमें से बेटा कैरियो का मतलब होता है न्यूक्लियस, कैरियो का मतलब होता है न्यूक्लियस और काइनेसिस का मतलब होता है डिवीजन, ठीक है। सिर्फ न्यूक्लियर डिवीजन, सिर्फ न्यूक्लियर डिवीजन। थोड़े समय के बाद नेक्स्ट स्टेप में यहां पर होगा बच्चों साइटोप्लाज्म का सिंथेसिस। इस न्यूक्लियर, इन न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या बन जाएगा बच्चों, साइटोप्लाज्म। बना दे साइटोप्लाज्म, ये बन गया साइटोप्लाज्म, ये बन गया साइटोप्लाज्म, ठीक है। तो यहाँ क्या हो गई, साइटोप्लाज्म सिंथेसिस हो गई। हाय रे हाय, ठीक है, क्या हो गया बच्चों, साइटोप्लाज्म सिंथेसिस। पहले न्यूक्लियस डिवाइड हुआ, फिर साइटोप्लाज्म सिंथेसाइज हो गया, क्लियर। नेक्स्ट स्टेप में देखो बच्चों, अब सेल वॉल बन जाए उसके चारों तरफ, बस। अब इन न्यूक्लियस के चारों तरफ ध्यान से देखो, इन न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या बन गया, सेल वॉल, ठीक है, सेल वॉल बन गया, बन गई, बोलो बोलो। और साइटोप्लाज्म तो भरा ही हुआ है, साइटोप्लाज्म भर दो थोड़ा सा इसमें, है ना, पीला पीला। और यहां पर नेक्स्ट स्टेप में हुआ सेल वॉल फॉर्मेशन। बस ये न्यू डॉटर सेल्स बन चुकी हैं बच्चों। ये क्या है, ये है डॉटर, थोड़ा छोटा छोटा लिखे हैं क्या, दिख नहीं रहा है क्या, रुकिए। तो ये हो गई आपकी डॉटर सेल। ओ तेरी तो, तेरी तो, तुमने वो गाना सुना है बच्चों, तेरी तो हमेशा याद सतावे। तो ये हो गया डॉटर सेल्स, ठीक है। अब क्या होगी, अब ये आपकी लीवर सेल या आरबीसी जिसमें भी इंफेक्शन हो रहा है ये फट जाएगी और सारे आपके प्लाज्मोडियम की डॉटर सेल्स बाहर आ जाएंगी, ठीक है। ये सब आपकी क्या है, प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम डॉटर सेल, चलो क्लियर है। अब एक बार पूरा रिवाइज करवा देती हूँ कैसे हुआ। प्लाज्मोडियम मच्छरनी ने आपको काटा, ठीक है, अरे यार, तो आपको काट के उसने पैथोजन आपके शरीर में छोड़ दिया। नंबर वन स्टेप, कौन सा कलर लूं, नंबर वन, ठीक है, नंबर वन। नंबर टू में क्या हुआ, ये आपका जो पैथोजन है, पैथोजन जो इन्फेक्शन करे, ठीक है, प्लाज्मोडियम आपके लीवर या आरबीसी में पहुंच गया। वहां पर क्या हुआ, कैरियोकाइनेसिस हुआ, मतलब सिर्फ न्यूक्लियस डिवीजन हुआ। नेक्स्ट स्टेप में साइटोप्लाज्म सिंथेसिस हो गया, उसके बाद उसके चारों तरफ सेल मेम्ब्रेन सिंथेसिस हो गई, सेल पे लोड बढ़ा, सेल बाहर आ गई, और भाई साहब क्या है, और भाई साहब ऐसा है कि सेल फट गई, प्लाज्मोडियम बाहर आ गए। फिर मच्छरनी आके भूषण को काटा, प्लाज्मोडियम ले लिया और मुझे आके काट दिया। तो आपको ये समझना है कि यहाँ पर एक पेरेंट सेल पहले बहुत सारा न्यूक्लियस बनाता है, फिर उसी न्यूक्लियस के चारों तरफ सेल साइटोप्लाज्म बनता है, फिर उसी न्यूक्लियस के चारों तरफ सेल मेम्ब्रेन बनती है। भैया न्यूक्लियस बन गया ना तो सब बन सकता है, nucleus is the brain of the cell. Clear है? तो this is the multiple fission. जब आप एक ही सेल से बहुत सारा सेल बनाते हैं, जब you have you have only one cell, जब फटी आपकी आरबीसी तो कितनी सारे प्लाज्मोडियम बाहर हुए यार, बहुत खतरनाक चीज, बहुत खतरनाक चीज। This is the malaria, ठीक है। तो ये मच्छरनी से बच के रहिए, ठीक है, घर से घर में रहना तो भी ओडोमास पहन के रहना, ठीक है। चलो, तो मल्टीपल फिजन क्या होता है, ध्यान से देखिए। मल्टीपल फिजन में एक ही पेरेंट से बहुत सारी डॉटर सेल बनाते हैं जो कि सेम इक्वल साइज की होंगी। मल्टीपल फिजन में क्या होता है, पहले न्यूक्लियस बहुत सारे बार डिवाइड होता है और बहुत सारे डॉटर न्यूक्लियाई बनते हैं, फिर उसके बाद डॉटर न्यूक्लियाई चारों तरफ जो है अरेंज हो जाते हैं, फिर उसके बाद जो होता है साइटोप्लाज्म सिंथेसिस, फिर उसके बाद सेल मेम्ब्रेन सिंथेसिस हो जाता है, डन है, यही सब लिखा हुआ है। उसके बाद आउटर मेम्ब्रेन बन गई, उसके बाद क्या होता है, और ये याद रखना कि अब ये जो छोटू छोटू ऑर्गेनिज्म बने ये इंडिपेंडेंट ऑर्गेनिज्म है, सेल फटेगी और सारे इंडिविजुअल बाहर आ जाएंगे। तो ये याद रखना है कि एक प्लाज्मोडियम से आप हम वन थाउजेंड डॉटर सेल्स बना सकते हैं। तो मतलब आप सोचो कि मलेरिया इन्फेक्ट इन्फेक्शन के फैलने की इंटेंसिटी क्या है राजा, कितने तेजी से फैल सकता है, ठीक है, क्लियर है गई इतनी बात। आगे आगे बढ़ते हैं। Next we are talking about the fragmentation. Let me explain you what is fragmentation. चलो बेटा, अब अपन बात करते हैं कि इसके बारे में, फ्रैगमेंटेशन के बारे में। बड़ा कंफ्यूजन है मैम, फ्रैगमेंटेशन क्या होता है, रीजनरेशन क्या होता है, टेंशन मत लो, अभी समझ लो क्या है। फ्रैगमेंटेशन जनरली उन ऑर्गेनिजम्स में पाया जाता है जो कि उतने वेल डिजाइंड नहीं होते। ऐसा नहीं बोला मैंने कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में नहीं पाया जाता, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में भी पाया जाता है, पर यहाँ पर आपको समझना है कि फ्रैगमेंटेशन उन मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में पाया जाता है जो कि रैंडम कलेक्शन ऑफ सेल्स है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर सारी सेल्स एक साथ रहकर पूरी एक बॉडी तो बना रहे हैं, समझना बात को, पर वो रैंडम मतलब कि किसी को किसी से मतलब नहीं है। जैसे हम लोग अपनी बात करते हैं, we are also A multi cellular organism जिसमें हमारी बॉडी में हर एक पार्ट एक अलग अलग फंक्शन परफॉर्म करता है। जैसे कि नर्वस सिस्टम है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड मैसेज लेने और मैसेज पहुंचाने का काम करते हैं। वैसे ही अगर मैं बात करूं किसके बारे में, डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में, तो वो क्या करता है, तो वो आपका खाना पचाने का काम करता है। जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम सांस लेने और सांस छोड़ने का काम करता है। तो बेटा जी बॉडी में जो हर सिस्टम है ना, वो अलग अलग प्रकार का फंक्शन परफॉर्म कर रहा है। पर यहाँ और सारे लोग मिलकर एक पूरी बॉडी बनाते हैं। तो आपको ये समझना है कि अगर हम चाहते हैं कि ह्यूमन बॉडी पूरी नहीं बने तो हमें हर सिस्टम को पहले नया बनाना पड़ेगा, तब ह्यूमन बॉडी बनेगी। इसलिए कभी भी ह्यूमन बॉडी रिजनरेट हो ही नहीं पाती, नहीं बनी नहीं पाती है। पर यहाँ पर क्या है, कुछ नहीं है। यहाँ पर सेल्स रैंडम कलेक्शन में, मतलब तू भी आ जा, तू भी आ जा, तू भी आ जा, हम सब रहेंगे और एक फंक्शन परफॉर्म करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हर एक सेल जो उस पार्ट में रह रही है, जो उस बॉडी में रह रही है, वो एक इंडिविजुअल यूनिट है। और अगर मान लीजिए इतना पार्ट ऑफ सेल कट के अलग हो जाए तो वो पूरी पूरी बॉडी बना लेते हैं, क्योंकि वो हर एक पार्ट जो है वो एक इंडिविजुअल है। यहाँ पर एक यूनिट की तरह कोई बिहेव नहीं कर रहा है। यहाँ पर they are the cells are just the random collection of cells, ठीक है। The body is just the random collection of cell. कोई पार्ट अगर कट जाए तो फिर वो सेल्स जो है वापस से अपने आप को रिप्रोड्यूस कर लेती, कोई टेंशन नहीं है। यहाँ पर हर एक पार्ट एक इंडिविजुअल यूनिट है। अगर एक पार्ट कट गया तो कोई टेंशन नहीं, वहां पर नया पार्ट आ जाएगा। हमारे में एक पैर कट जाए तो नया पैर आ जाता है कि नहीं, क्योंकि वो जो पार्ट है वो उस बॉडी का हिस्सा है। यहाँ पर ये पार्ट उस बॉडी के साथ रह तो रहा है पर उस बॉडी का हिस्सा नहीं माना जाएगा, तो कट जाएगा तो नया आ जाएगा। समझ रहे हो बात को? तो यहाँ पर कुछ मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में जिनका बॉडी सिंपल होता है, बहुत ही सिंपली डिजाइंड होता है, ये कुछ नहीं है, जस्ट बॉडी में रैंडम कलेक्शन होती है और इनकी बॉडी में डिफ्रेंसिएशन नहीं है। डिफ्रेंसिएशन समझते हो? इसका मतलब सर, धड़, पैर, डाइजेस्टिव सिस्टम, ये सिस्टम, वो सिस्टम, कुछ नहीं है। इनकी बॉडी में हर एक सेल एक यूनिट है जो नया इंडिविजुअल बना सकती है। अगर मान लीजिए इतना पार्ट काट दिया मैंने, इतना पार्ट काट दिया, कोई भी पार्ट काट के अलग कर दीजिए यार, तो वहां पर अगर एक दो सेल पड़ी हुई है तो वो नई बॉडी बना लेती है, क्योंकि हर एक सेल के पास ये एबिलिटी कि मैं नई बॉडी बना सकती हूँ, क्योंकि हर एक सेल एक इंडिविजुअल यहाँ पर काउंट किया जाएगा। समझ में आ गई बात? हमारे में क्या होता है कि हम एक इंडिविजुअल हैं, हमारी बॉडी में हर एक सेल एक फंक्शन परफॉर्म करती है। तो अगर एक फंक्शन को आप हटा देंगे, अगर आपने ये हाथ काट के अलग कर दिया तो वो नया नहीं आ सकता, क्योंकि हमारी बॉडी एक यूनिट है, हमारी बॉडी सब एक साथ काम करती है। सब एक साथ काम करेंगे तभी ढंग से चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा। अभी हाथ वापस नहीं आ सकता क्योंकि हमारी बॉडी इसको कभी भी बनाने के लिए अलाउ नहीं करती है। पर इनकी बॉडी में हर एक सेल एक इंडिविजुअल की तरह बिहेव करेगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि ए, मैं एक इंडिविजुअल हूँ, शिप्रा एक इंडिविजुअल है। ऐसे ही मान लो, जैसे कि मान लो मैं एक बहुत सिंपल एग्जाम्पल समझाती हूँ। ये एक शिप्रा है, ऐसी सौ शिप्रा खड़ी कर दो और सबको मिलाकर एक स्पायरोगायरा बना दो। <coughs> अब अगर एक शिप्रा हट गई तो दूसरी शिप्रा पैदा हो जाएगी, दूसरी शिप्रा बना लेगी, नई शिप्रा बना लेगी। पर हमारी बॉडी में क्या होता है कि अगर टेस्टिस और ओवरी मिला दी, निकाल दिया आपने तो बच्चे पैदा नहीं हो सकते।
ठीक है, तो एक इंडिविजुअल के बॉडी से अगर आपने कुछ भी अलग किया तो वो फंक्शन परफॉर्म नहीं होगा। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आपको एक स्पायरोगैरा जो दिख रहा है उसमें जो भी सेल्स आपको दिखाई दे रही है वो हर सेल जो है एक इंडिविजुअल की तरह बिहेव कर रही है। तो अगर आपने एक सेल को काट दिया तो दूसरी सेल तुरंत उस पार्ट को रीजनरेट कर लेगी, तुरंत उस पार्ट को नया बना लेगी। समझ में आ गई बात? तो ऐसा क्यों है बेटा? क्योंकि ये इतने डेवलप्ड नहीं है, ठीक है, क्योंकि इनकी बॉडी में हर फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए अलग सेल नहीं चाहिए, अलग टिश्यू नहीं चाहिए। इनकी बॉडी में सब मिलजुल कर एक ही काम परफॉर्म कर रहे होते हैं। इनको करना ही क्या है यार, इनको कुछ नहीं करना। हर एक सेल जो है फोटोसिंथेसिस कर रही है, हर एक सेल मतलब हर एक सेल वो फंक्शन परफॉर्म कर रही है और बॉडी की हर एक सेल वही फंक्शन परफॉर्म कर रही है। तो अगर एक सेल हट भी गई तो दूसरी सेल तुरंत डिवाइड करके वो वाली सेल बना देगी। हमारी बॉडी में अगर मान लीजिए कि कोई सेल हट गई, मान लीजिए लीवर आपने निकाल दिया, तो क्या लीवर का फंक्शन कोई और परफॉर्म कर सकता है? ना ना। अगर आपने किडनी निकाल दी तो किडनी का फंक्शन कोई और परफॉर्म कर सकता है क्या? ना ना। यहाँ पर अगर आपने एक सेल निकाल दी तो सेम बाजू वाली भी तो वही काम कर रही, तो वो तुरंत डिवाइड करके उस सेल को रिप्लेस कर देगी। तो आपको ये बात समझना है कि जनरली फ्रैगमेंटेशन उन ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है जिसमें बॉडी की हर एक सेल एक ही फंक्शन परफॉर्म कर रही है, एक ही प्रकार का फंक्शन परफॉर्म कर रही है। तो अगर एक हट भी गई, टूट गई, पानी के बहाव से कट पिट कर अलग भी हो गई, तो दूसरी सेल उसको तुरंत रीजनरेट कर लेगी, तुरंत मतलब डिवाइड होकर उस पार्ट को भर देगी। समझ में आ गई बात? समझ में आई बात? क्योंकि इनके पास कोई टिश्यू नहीं, कोई ऑर्गन नहीं जो स्पेशल फंक्शन परफॉर्म करे। हमारी बॉडी में अगर कुछ भी कट जाए तो उसका जगह कोई और नहीं ले सकता, क्योंकि हमारी बॉडी में डिसाइडेड है कि तू यही काम करेगा। इनके में कुछ डिसाइड नहीं, सब एक ही प्रकार का फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, देखो ध्यान से, ये जनरली पाया जाता है स्पायरोगायरा में, ठीक है। ध्यान से देखो, इस ये जनरली किसमें पाया जाता है? स्पायरोगायरा में। स्पायरोगायरा क्या है बेटा जी? स्पायरोगायरा बेसिकली एक एल्गी है, ठीक है। क्या है? एल्गी है। तो इसके पास क्या होगी? सेल वॉल होगी। एल्गी किसके अंदर पड़े जाते हैं? प्लांट किंगडम के अंदर पड़े जाते हैं। तो इनके पास जो सेल वॉल होगी वो सेल्यूलोज की बनी होगी। अब ये एग्जाम्पल क्या है बेटा जी? स्पायरोगायरा का। तो वाई we called है स्पायरोगायरा बेटा, ये भी समझना जरूरी है। स्पायरोगायरा में जो आपके क्लोरोप्लास्ट होते हैं, क्लोरोप्लास्ट वो इस तरीके से स्पायरल शेप में अरेंज रहते हैं। लुक एट this, यहाँ पर जो स्पायरोगायरा में जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं वो स्पायरल शेप में इस तरीके से अरेंज रहते हैं, इसलिए हम ये कहते हैं कि भाई साहब तुम जो है स्पायरोगायरा हो। अब यहाँ पर बीच बीच में इनका क्या पड़ा होता है, किसी और कलर से बनाते हैं। यहाँ पर बीच बीच में इनका क्या पड़ा होता है? न्यूक्लियस पड़ा होता है। क्या होता है? न्यूक्लियस। क्लियर है? अब तुम बात मेरी ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनना है ना। मान लो कि यहाँ से अगर अपने हवा पानी बहुत तेज बहा तो ये बीच से कट गए। अब देखो ध्यान से, अब हमारे पास एक पार्ट ये है और दूसरा पार्ट ये है, है कि नहीं? ध्यान से देख लो तुम। अब हमारे पास बेटा जी एक पार्ट ये है और दूसरा पार्ट ये है, कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल आसान सी चीज है। टिंग, टिडिंग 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 टिडिंग, ठीक है, ठीक है। तो हमारे पास बेटा जी एक पार्ट क्या हो गया है, ये आ गया, और दूसरा पार्ट ये आ गया। ध्यान से समझना। अब देखो इन पार्ट में तुमको कोई अंतर समझ में आ रहा है? सिर्फ साइज का अंतर है, बाकी इसके पास भी सेल वॉल है, इसके पास भी सेल वॉल है, इसके पास भी क्लोरोप्लास्ट, इसके पास भी क्लोरोप्लास्ट, इसके पास भी न्यूक्लियस, इसके पास भी न्यूक्लियस। तो आप क्या समझ रहे हो, ये एक एक इंडिविजुअल की तरह behave like one individual, behave like one individual, ठीक है, ये एक इंडिविजुअल की तरह बिहेव करेगा और ये सेकंड की तरह, और ये कुछ समय के बाद ये बड़े बड़े फिर से स्पायरोगायरा बना लेंगे। समझ में आई बात? और ये क्या कर लेंगे बच्चों, कुछ समय के बाद ये बड़े बड़े स्पायरोगायरा बना लेंगे। ये देखो, ये देखो, क्लियर? ये इस तरीके से बड़े बड़े स्पायरोगायरा बनाकर रेडी कर लेंगे। लो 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 लो, क्लियर है? तो आपने क्या सीखा इससे, आपने क्या सीखा इससे कि यहाँ पर हर एक unit behave like the individual. ये एक इंडिविजुअल है, यहां से कट जाएगा तो एक इंडिविजुअल है, यहां से कट जाएगा तो एक इंडिविजुअल है। हमारे पास क्या है, हमारे पास यहां से काट दीजिए आप, नीचे शिप्रा मैम का पार्ट बन पाएगा क्या? नहीं, नहीं बन पाएगा, क्योंकि पार्ट बनाने के लिए आपको पूरे बॉडी का सिस्टम चाहिए और हमारी बॉडी का सिस्टम रीजनरेट नहीं हो पाता है। स्किन आप काट दीजिए, स्किन के पास रीजनरेशन पावर है, फ्रैगमेंट। तो अगर आप ये सोचें कि शिप्रा मैम का हाथ कट जाए तो क्या वो नया बन सकता है? नहीं, क्योंकि हाथ बनाने के लिए हमको एम्ब्रियोनिक सेल्स की जरूरत होती है जो अब हमारे पास नहीं है, पर इनके पास है, तो जिनके पास है वो बना रहे हैं, कोई टेंशन नहीं। तो जब बॉडी डिफरेंशिएटेड हो जाती है, जब बॉडी में हर फंक्शन अलग अलग ऑर्गन या टिश्यू सिस्टम परफॉर्म करने लगता है, ऑर्गन सिस्टम परफॉर्म करने लगता है, तो फ्रैगमेंटेशन की पावर खत्म हो जाती है। फ्रैगमेंटेशन उन मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है जिनके में हर एक छोटा पार्ट एक यूनिट है, एक इंडिविजुअल है, तो अगर वो कट के अलग भी हो जाएगा तो बाजू वाला उसको तुरंत रिप्लेस कर लेगा, डिवाइड कर लेगा, नया बना लेगा। समझ गए इतनी बात? So this is the fragmentation, ठीक है, डन हो गई इतनी बात। तो फ्रैगमेंटेशन में क्या होता है, फ्रैगमेंटेशन में जो भी पार्ट कटा वो ग्रो होकर नया इंडिविजुअल बना लेता है। फिलामेंट ऑफ स्पायरोगैरा में break into the small pieces और ये न्यू प्लांट बना सकते हैं। स्पायरोगैरा एक अलगी है तो उसको हम प्लांट कंसिडर कर लेते हैं, ठीक है। अब आ जाओ, तो ये आपको बीच में क्या बनाया था, ये देखो बीच में देखो पहले डिवीजन कैसे स्टार्ट होता है, टूटने वाला होता है, देखो यहाँ से सेप्टम बना, यहाँ से अलग हो गया, थोड़ी देर बाद रीजनरेट होकर ये एक नया, थोड़ी देर बाद रीजनरेट होकर ये एक नया स्पायरोगैरा बना लेंगे, वाला नया बना लेगा, ठीक है। सेप्टा बनना जरूरी है। सेप्टा किससे बनता है? सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल से बनता है, बस इतना याद रखो। नाउ अब मैं तुमको बताती हूँ रीजनरेशन के बारे में। बहुत ही ट्रिमेंडस चीज है, बहुत ही ट्रिमेंडस चीज, बहुत ट्रिमेंडस चीज। ई है बिल्लू, ठीक है, ये है बिल्लू, बिल्लू नाई, ठीक है, डन।
अब किसी कारणवश बिल्लू यहाँ से कट गए तीन भागों में, ठीक है। तो अब हो गए बिल्लू बिल्ली, ठीक है, चिल्ली और मिल्ली, ठीक है। बिल्लू के तीन भाग कट गए, बिल्लू मिल्ली चिल्ली बन गए, ठीक है। बिल्लू रो रहा है, ऊपर वाला तो बिल्लू रो रहा है, कोई टेंशन नहीं है, ऊपर वाला बिल्लू तो रो रहा है पर नीचे वाला बिल्लू नहीं रो रहा है। ये तीन बन गए, ऊपर वाला बिल्लू के पास क्योंकि आंख है। पर कुछ समय के बाद हमने देखा कि बिल्लू भी नया बन गया, ओहो हो हो, बिल्ली भी नई बन गई, ओहो हो हो हो, ठीक है, और चिल्ली भी नई बन गई, ठीक है। अब मैं तुमको अलग अलग कलर से दिखाती हूँ कि ये क्या हो रहा है। तो इसमें ये रीजनरेट हुआ है, इसमें क्या रीजनरेट हुआ है बेटा जी, ये रीजनरेट हुआ, ये वाला पार्ट, ये भी ग्रीन कलर से बना देते हैं, ठीक है, ओके। और इसमें क्या रीजनरेट हुआ है, इसमें ये वाला पार्ट रीजनरेट हुआ है, ये, ठीक है ना, ये पीछे येलो बना लो, ठीक है, क्लियर, समझ रहे हो बात को, क्या क्या रीजनरेट हुआ है समझ गए ना। देखो तो ये कटा तो नीचे ग्रीन कलर का रीजनरेट हो गया, ये कटा तो ऊपर और ये रीजनरेट हुआ, मैं वो लिख देती हूँ, ये रीजनरेट हुआ, ठीक है, वन वन लिख दे रही हूँ, ये रीजनरेट हुआ और ये रीजनरेट हुआ, यहाँ पर ये रीजनरेट हुआ, क्लियर। क्या समझ रहे हो आप? तो मैडम बात तो वही हुई ना, फ्रैगमेंटेशन में अगर कोई पार्ट कट जा रहा था तो वहां पर कटा हुआ पार्ट जो का जो पार्ट था, मान लीजिए कि यहाँ पे स्पायरोगायरा है और अगर स्पायरोगायरा अपने बीच से कट गया तो ये दो इंडिविजुअल की तरह बिहेव किए, कुछ समय के बाद ये एक नया स्पायरोगायरा बना लिया, ये एक नया स्पायरोगायरा बना लिया, ठीक, समझ गई मैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक इंडिविजुअल की तरह बिहेव कर रहा है, ये एक इंडिविजुअल की तरह बिहेव कर रहा है, ये डेवलप हुआ तो नया स्पायरोगायरा, ये डेवलप हुआ तो नया स्पायरोगायरा। समझ गई तुम्हारी बात, बिल्कुल समझ, हंड्रेड परसेंट। तुम कभी गलत बोल सकते हो बेटा, गलत मैं बोलती हूँ हमेशा, क्यों मान गए ना। पर अब ध्यान से समझो रीजन। अच्छा मैडम तो फिर ये एक, इसको एक इंडिविजुअल बिहेव करना चाहिए था, इसको एक इंडिविजुअल बिहेव करना चाहिए था, इसको एक इंडिविजुअल बिहेव करना चाहिए था, ठीक है ना। और मैडम तभी तो तीन नए बन गए हैं। अब आपको मैं यही समझा रही हूँ कि fragmentation is the method of reproduction but regeneration is not the method of reproduction. बेटा जी समझ गए? यहाँ पर एक सेंटेंस मैम लिख रही है, ध्यान से समझना कि fragmentation, fragmentation is the is the method of method of reproduction, ठीक है, मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन है फ्रेगमेंटेशन, बट बट बेटा जी ध्यान से समझिए, but regeneration, regeneration is the is the method of regeneration is the method of method of what, method of repair Repair and maintenance. आ हा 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 हा, समझ में आई बात? तो फ्रैगमेंटेशन एक मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन है, but regeneration method of reproduction नहीं है राजा। ये क्या है? रिपेयर एंड मेंटेनेंस की कहानी है, समझो। किन्हीं कारणवश अगर प्लेनेरिया का कोई पार्ट कट जाए, जानबूझ के प्लेनेरिया ऐसा नहीं करता, नो, पर अगर कभी कट जाए, जैसे हाइड्रा में भी रीजनरेशन पावर होता है, पर हाइड्रा भी बडिंग शो करता है। हाइड्रा रीजनरेट कब करता है? जब एक्सीडेंटली कुछ कट जाए उसका। नॉर्मली हाइड्रा का रिप्रोडक्शन कैसा होता है? बडिंग के थ्रू। पर अगर गलती से हाइड्रा का कोई पार्ट कट जाए तो हाइड्रा अपने आप को रीजनरेट कर सकता है, क्योंकि उसके पास रीजनरेशन वाली सेल्स होती हैं। वाई? ये क्या होगा? अब यहाँ पर होगा रीजनरेशन, यहाँ पर क्या होगा? भूषण भैया इसे चलाओ, ठीक है, ये होगा regeneration, because each part has regenerating cell, because each part contains, contains regenerating cells, ठीक है, हर पार्ट के पास रीजनरेटिंग सेल्स होती हैं, इसीलिए हर पार्ट रीजनरेट करके एक प्लेनेरिया, दो प्लेनेरिया, तीन प्लेनेरिया बना सकता है। पर ये मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन नहीं है राजा, ये मेथड ऑफ प्रोटेक्शन है। तुम्हारी बॉडी में अगर कभी चोट लग जाए तो वापस से सेल रिपेयर हो जाती है ना, तो मैं क्या बोलूं कि नई शिप्रा मैम बन गई, नया भूषण बन गया, नया आदमी बन गया? नो, यहाँ पर आपकी सेल कट के जब सेल डिवाइड होती हैं तो नई स्किन आ जाती है, because they have the regenerating power. यहाँ पर री, क्योंकि स्किन सेल्स के पास रीजनरेशन का पावर होता है। पर अगर आपकी नर्व सेल टूट जाए तो क्या वो नहीं बन सकती? नहीं, बिकॉज उनके पास रीजनरेशन का पावर नहीं है। तो रीजनरेट आप कब करोगे? जब डैमेज होगा, समझ गए? जैसे लीवर, लीवर के पास रीजनरेशन का पावर भयंकर है बेटा, तो अगर दारू पीने से, शराब पीने से, नशा करने से लीवर डैमेज हो जाता है तो वापस से वो रिपेयर हो जाता है। सात परसेंट लीवर पूरा लीवर बना देता है बच्चों। स्टार फिश की गलती से अगर कोई आर्म कट जाए तो भाई नया आर्म आ जाता है। छिपकली की पूंछ कट जाए तो नहीं आ जाती, पर क्या नई छिपकली पूरी बन सकती? नहीं, क्योंकि पूरी बॉडी के पास रीजनरेटिंग सेल्स नहीं है। सेल्स किसके पास है बेटा? सिर्फ पूंछ वाले के पास। अपने पास किसके पास है? लीवर के पास है, स्किन के पास है। पर तुम सोचो नर्व सेल्स बन जाए, नहीं, नेफ्रॉन बन जाए, नहीं बनेगा। तो regeneration is the method of protection and the maintenance, it is not the method of reproduction राजा, ये याद रखना, ठीक है। पर हम पढ़ते हैं क्योंकि बॉडी रीजनरेट हो रही, तो हम कहते हैं कि भैया तू मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन में आप, तुम्हें पता होना चाहिए तुम मेरी संतानें हो, ठीक है। Regeneration may be have, uh, defined as ability or to of the organism to regenerate the lost part, ठीक है, और which has been removed by the injury और ऑटोटॉमी। ऑटोटॉमी का मतलब क्या होता है? कभी-कभी लिजार्ड जो होती है वो उसकी पूंछ कट डैमेज हो जाए, इन्फेक्शन हो जाए, काट ले कोई चिड़िया पंखा पड़ाई तो उसको वो काट के अलग कर देती है, इसको कहते हैं ऑटोटॉमी, खुद का पार्ट अलग कर दो, ठीक है। Regeneration common in lower plant, algae में भी पाया जाता है रीजनरेशन, हाइड्रा में पाया जाता है, प्लेनेरिया में पाया जाता है, स्पॉन्जेस में भी पाया जाता है, ठीक है। Mature fragment of Spirogyra break into the two or more individual and each individual grows into, each pieces is grows into the uh, new individual. This is the, this is the fragmentation. If the body of hydra is cut into the small pieces, even a fragment measuring 1.6 mm, अगर आप, ये तो हुआ किसका, स्पायरोगायरा का बेटा जी, ये क्या हो गया, ए हे हे, fragment of the spirogyra breaks. अरे यार ये तो स्पायरोगायरा है ना, ये तो फ्रैगमेंटेशन की डिटेल यहाँ पे घुस गई है, पर तुम याद रखो कि स्पायरोगायरा है मतलब फ्रैगमेंटेशन, ठीक है। अब आओ, अगर गलती से हाइड्रा का प-, कोई भी पीस कट हो जाए, मतलब वन पॉइंट, मतलब छह का सिर्फ एक हिस्सा भी कट हो जाए, मतलब छह पार्ट की बॉडी एक पार्ट भी कट हो जाए, तो नया इंडिविजुअल बन सकता है। कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में, मैमल्स में रीजनरेशन का पावर नहीं होता, मतलब अगर कोई बॉडी पार्ट कट जाए, पूरा कट के अलग हो जाए, तो नया नहीं बन सकता, क्योंकि हर सेल के पास रीजनरेशन पावर नहीं होती और बॉडी का एक जो ऑर्गन है वो अलग-अलग प्रकार की सेल से बनता है, तो एक सेल के पास है, बाकी दस सेल पे नहीं है तो रीजनरेट नहीं होगा, पर सिर्फ स्किन सेल डैमेज हुई है तो उनके पास होता है तो वो रीजनरेट हो जाती है, ठीक है। So it is because the multicellular organism most of the body have become specialized to form tissues, ठीक है, समझ में आ रही बात, क्योंकि मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होता है वो डिफरेंट टिश्यू से बना होता है, एक के पास है दूसरे के पास नहीं है, तो एक तो सेल रीजनरेट कर जाएगा, पर अगर एक हाथ को बनाने के लिए तीन टाइप की सेल की जरूरत है तो तीनों को रीजनरेट होना चाहिए, इसीलिए स्किन डैमेज होती है तो नया बन सकता है क्योंकि स्किन के पास रीजनरेशन पावर है, पर उसके नीचे की मसल डैमेज होगी तो शायद वो पूरी ना बन पाए अगर उसके पास रीजनरेशन का पावर नहीं है। लीवर सिर्फ डैमेज होगा तो लीवर नया बन सकता है, पर उसके साथ किडनी डैमेज होगी तो नहीं बन सकती, ये बात याद रखना है आपको, ठीक है। तो रीजनरेशन को हम मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन के अंदर पढ़ते जरूर हैं, पर वो मेथड ऑफ मेंटेनेंस है, ये याद रखना है आप लोगों को, ठीक है। नाउ अपन अब हम बात करते हैं बडिंग की। बडिंग जो है वो मेथड किसका होता है, हाइड्रा का, ठीक है। हाइड्रा सीलेंट्रेट का मेंबर होता है। ये है मेरा Chinku hydra. I love hydra यार, मुझे हाइड्रा बड़े पसंद आते हैं क्योंकि हाइड्रा इलेवेंथ क्लास में पढ़ाती हूँ और I love hydra, you know, I love hydra, ठीक है। सो ये मैंने एक हाइड्रा बनाया, ठीक है मैडम जी, ठीक है। ये इसका माउथ होता है, ठीक है, ये इसका माउथ है। तुमको ऐसे नहीं लग रहा दिवाली का कलश बना रखी हूँ, दिवाली से बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड हूँ मैं, है ना। ये बेटा जी हो गया टेंटिकल्स, ठीक है, ये हो गए बेटा जी टेंटिकल्स, क्लियर। और ये हो गई इसकी बॉडी, ठीक है, ये हो गई इसकी बॉडी। इसको मन करा, ये बहुत मैच्योर हो गया, ये पेरेंट बॉडी है, ठीक है बच्चे, ये क्या हो गई आपकी पेरेंट बॉडी। और इसको बड़ा मन किया कि भाई मैं कुछ थोड़े बहुत बच्चे बना लूं, ठीक है, मैं माँ बननी चाहती हूँ, इनके में कोई मेल फीमेल नहीं है, ठीक है ना, तो जो भी लड़का भी माँ बन सकता है, लड़की भी माँ बन सकती है। ओ माई गॉड, ये तो अनर्थ ही हो गया है ना, ठीक है। तो मान लीजिए कि इसको क्या करना है, रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो ये क्या करेगा, सबसे पहले एक छोटू सा, यहाँ पे देखो, इसके पास भी डिवीजन का असीम पावर है, ठीक है, हाइड्रा के पास बहुत पावर होता है, प्लेनेरिया के पास तो एनिमल किंगडम का हाईएस्ट रीजनरेशन पावर है, ठीक है। यहाँ से सेल डिवीजन शुरू किया, ठीक है, यहाँ पर एक बेबी शार्क, एक बेबी बर्ड बन गई, ठीक है, एक बेबी बर्ड बन गई। बेबी बर्ड कैसे बनी? सेल डिवीजन से। और सेल डिवीजन कौन सा होगा बेटा? गैमीट तो बनाना नहीं है, तो सेल डिवीजन कौन सा होगा राजा? माइटोसिस। गैमीट बनाने के लिए सिर्फ मियोसिस, ठीक है। फिर क्या होगा थोड़े समय के बाद प्यारे बच्चों, ये जो बर्ड होगी, बाप रे, मैं तो, मेरे तो हाइड्रा का शेप ही धीरे धीरे बॉटल ना हो जाए, कहीं सुराही ना बनते जाए, हैं। थोड़े समय के बाद ये जो हाइड्रा है बच्चों, look at this beautiful hydra, इसका बर्ड बड़ा हो जाएगा। ओहो हो हो, ठीक है, इसका बर्ड बड़ा हो जाएगा, ठीक है, ठीक। अब यहाँ पे मैम लिख रही है, after some time, after some time bud enlarge, ठीक है, बर्ड क्या हो जाएगा? इनलार्ज हो जाएगा, and heavy, and heavy. Then heavy होने के बाद क्या होगा? ब्रेकडाउन होगा बर्ड का, breakdown of bud, bud and develops into new individual, develops and oh new individual. तो बेटा जी क्या समझे आप? ध्यान से देखो इधर, बाप रे गुची पुची हो गया, पर ध्यान से देखो। तो सबसे अच्छा, यहाँ पे नया इंडिविजुअल तो बनाया नहीं, जगह ही नहीं है यार, कहाँ बना दे, यहाँ पे बना देते हैं। अब ये जो बर्ड है ये नीचे गिरा, ठीक है, ये नीचे गिरा और यहाँ पे बना रही हूँ मैं, यहाँ पे बना रही हूँ क्योंकि जगह नहीं है वहां पे मेरे पास, ठीक है। और ये एक डॉटर हाइड्रा बना लिया, समझ में आई बात? तो ये क्या हो गया आपका डॉटर, डॉटर हाइड्रा, ठीक है, ये हो गई आपकी डॉटर हाइड्रा। थोड़ा अजीब सा है पर टेंशन नहीं लो, ठीक है। अब आओ बेटा जी मैं समझाती हूँ क्या होता है। ये है पेरेंट बॉडी, इसमें यहाँ पे सेल डिवीजन शुरू हुआ, छोटू सा बड बना, बड बड़ा होता गया होता गया और भारी हो गया। बाद में हवा आई, हवा नहीं आई मतलब पानी में रहता है, सिलेंट्रेट वाटर एक्वेटिक एनिमल है। तो बेटा जी पानी आया और खट से गिर गया। और वो सिलेंट्रेट जो होते हैं ना बेसिकली ये चल भी सकते हैं और नहीं भी चल सकते। तो हाइड्रा एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है सिलेंट्रेट का, नाइन्थ क्लास में पढ़े थे कि कोविड में नाइन्थ क्लास आया नहीं था तो छोड़ दिए थे, ऐसा तो नहीं किया था तुम लोग हैं कि मैम आया नहीं था तो हमने चैप्टर ही नहीं पढ़ा, ऐसा नहीं करना अपने को, ठीक है। कुछ आया नहीं आया, अपना नॉलेज तो बढ़ाना ही नहीं है यार। तो हाइड्रा क्या होता है, सिलेंट्रेट का मेंबर है। अब होता क्या है कि हाइड्रा चल फिर नहीं सकता, हाइड्रा सिर्फ गुलाटी मारता है। क्या करता है कि आ, जैसे मान लो ये हाइड्रा है ना, हालांकि मुझे बताना नहीं चाहिए पर मुझे बड़ा मजा आता है। तो ये क्या करता है, ऐसे पहले ऐसा मुड़ के ऐसे चपक जाता है, ये मान लो इसके वो है, ये जमीन पे ऐसे चिपका रहेगा, यहाँ से यहाँ से अपना मुंह चिपका लेगा। फिर क्या करेगा, ये मुंह इसका यहीं चिपका रह जाएगा ये, और ये उल्टा हो जाएगा, ये देखो। फिर फिर क्या करेगा, फिर ये पीछे वाला हिस्सा यहाँ चिपका लेगा और मुंह इधर ऐसा कर लेगा ये, और थोड़े समय के बाद फिर सीधा हो जाएगा। तो ये क्या करता है, सोमर सॉल्टिंग करता है। मतलब ये क्या करता है बच्चों, ये सोमर सॉल्टिंग करता है, गुलाटी मार मार के चलता है। लो तुमने तो कभी गुलाटी मारी नहीं होगी, हाइड्रा तुम्हारा गुलाटी मार मार के चल रहा है। तो क्या कर रहा है देखो, इसको कहते हैं सोमर सॉल्टिंग। तो हाइड्रा एक ऐसा इंडिविजुअल है जो चल फिर नहीं सकता। अब यहाँ पे क्यों बताया मुझे नहीं पता, पर मुझे बड़ा मजा आता है। तो ऐसे चिपकेगा, फिर उल्टा हो जाएगा, फिर पीछे वाला हिस्सा नीचे चिपका लेगा, फिर सीधा हो जाएगा। तो गुलाटी मार मार के चलता है। तो हाइड्रा किसी जगह पे अटैच रहता है और वो चल फिर नहीं सकता। वो धीरे से सेल डिवीजन करके बड बनाएगा, बड बड़ा हो जाएगा, बड को जमीन में गिरा देंगे, जमीन मतलब समंदर में गिरा देंगे, फिर हाइड्रा फ्रेश वाटर है वैसे तो, ठीक है। और फिर वो चिपका रहेगा और फिर नया इंडिविजुअल बना लेगा, बड़ा और हो जाएगा, ठीक है। समझ में आई बात? तो this is the budding. Budding में कुछ इतना ज्यादा साइंस इतना बड़ा है नहीं बच्चों, है ना, तो टेंशन नहीं लेना अपने को। बडिंग, बडिंग क्या होता है? Production of new individual from the outgrowth of the parent, ठीक है। बडिंग में क्या होता है, बडिंग को ईस्ट भी शो करता है। देखिए जैसे कि मैं ईस्ट की बडिंग आपको बताना चाहती हूँ, ईस्ट की बडिंग कैसे होता है देखो ध्यान से। ईस्ट के भूषण भी एसी बंद करो यार, एसी चलाओ तो दिक्कत, नहीं चलाओ तो दिक्कत, जीवन तो एकदम झंड हो चुका है। एक तो वायरल फीवर में, viral fever is a very खतरनाक चीज यार, पूरा बॉडी के जॉइंट वॉइंट तो ऐसे दर्द होते हैं सही में, ठीक है। तो ये ईस्ट है बेटा जी, ये है न्यूक्लियस, ठीक है। तुम ये मत समझना कि मुझे कोई मच्छर नहीं काटी है, मतलब अभी मैंने ब्लड टेस्ट वैसे करवाया नहीं है, मुझे करवाना चाहिए था, गलत बात है, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों जी ईस्ट। ईस्ट क्या होता है? यूनिसेलुलर फंगस होता है, ठीक है। तो मैंने आपको बडिंग किसमें बताई, हाइड्रा में। हाइड्रा सिलेंट्रेट होता है और वो अपने बाजू में छोटू सा बड बनाता है by the process of mitosis, और फिर बड बड़ा हो जाता है, बड जमीन में गिर जाता है और अटैच हो गया नया ब्लड, ब्लड बोल रही हूँ, बड बना, बड जो है इंडिविजुअल बना लेता है। अब बेटा क्या होता है, सबसे पहले ना ये इसको पागल हो जाती है थोड़ी सी ईस्ट, और ये बड़ी हो जाती है और न्यूक्लियस को भी इनलार्ज कर लेती है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, enlargement of yeast cell. Yeast क्या है, यूनिसेलुलर फंगस है। तो ईस्ट का ईस्ट देखो, तो ईस्ट वेस्ट ईस्ट लिख रही हूँ मैं। तो ईस्ट क्या होता है, पहले इनलार्ज होता है, ठीक है। ईस्ट क्या होता है बच्चों, इनलार्ज हो जाता है। इनलार्ज होता है बच्चों तो न्यूक्लियस भी इनलार्ज होता है, न्यूक्लियस भी क्या होता है, इनलार्ज होता है। हो गया न्यूक्लियस इनलार्ज, बोलो समझे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा बताओ, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में ये जो है, ध्यान से समझना, न्यूक्लियस दो भागों में, यहां से देखो डिवीजन शुरू होगा और चिक्की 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 ची। अब देखो यहां से देखो, ये देखो ये कैसे दब गया पूरा न्यूक्लियस, दिख रहा है, देखो दब गया पूरा। फिर उसके बाद क्या होगा, ये अलग हो जाएगा, ये देखो, उसके ऊपर फिर ये ऐसे बर्ड बना लेगा, फिर ये ऐसे बर्ड बना लेगा, फिर ये ऐसे बर्ड बना लेगा, समझ रहे हो बात को। तो ईस्ट इनलार्ज होगा, ठीक है। फिर क्या होगा, डिवीजन स्टार्टेड, डिवीजन स्टार्ट हो गया, हो गया डिवीजन स्टार्ट हो गया, यहाँ से दबने लगेगी सेल मेम्ब्रेन, इधर से दबने लगेगी और दब कर पिचक से इसको अलग कर देगी, पिचक से इसको अलग कर देगी और पिच से अलग हो जाएगा। फिर ये इसको पिचक से अलग करेगा, फिर ये इसको पिचक से अलग करेगा। तो ये क्या दिख रही है, ईस्ट दिख रहा है, ईस्ट जिसमें कितने सारे बर्ड बने हुए हैं, ठीक है। अब ये बर्ड क्या करेगा, नीचे गिरेगा, फिर अपना दूसरा बर्ड बनाने लगेगा अपने ऊपर। क्लियर है? तो this is the budding in the yeast, ठीक है। तो ये क्या करेगा, पिचिक से अभी बर्ड चिपकाया हुआ है, फिर ये पिचिक से चिपक के अपने ऊपर बर्ड, फिर पिचिक से चिपक के अपने ऊपर बर्ड, एक बर्ड गिरा, नया इंडिविजुअल बना लेगा। So this is the budding in the yeast. Look at this, this is the beautiful diagram which is made by your beautiful ma'am, ठीक है। तुम लोग तो मेरी तारीफ करते ही नहीं हो तो मैं अपनी ही कर लेती हूँ, ठीक है। तो देखो पहले क्या हुआ, डेवलपिंग बर्ड, फिर न्यू बर्ड, फिर बर्ड के ऊपर बहुत सारी बर्ड, चेन ऑफ बर्ड, ठीक है। समझ गए बच्चों जी? बोलो राजा, सब तो समझा दिया, अब क्या मर जाऊं मैं, ठीक है। तो क्या हुआ, multicellular organism such as hydra, a bulging on the body appears result of mitotic division. देखो माइटोसिस डिवीजन होता है, ठीक है, जिसकी वजह से बर्ड बन जाता है, बर्ड इनलार्ज होता है, ठीक है। उसके बाद वो उतना ही बड़ा हो जाता है जितना पेरेंट का होता है, फिर वो भारी हो जाता है, फिर वो सेपरेट हो जाता है, जमीन में गिर जाता है और नया हाइड्रा बना लेता है, ठीक है। बडिंग जो है मोस्ट कॉमन, जो most common method of asexual reproduction in the is budding in the yeast. Yeast में बड़ा फेमस होता है। ईस्ट से क्या बनाते हैं, शराब बनाते हैं, दारू वारू बनाते हैं, ब्रेड बनाते हैं, ठीक है। और पर बडिंग जो है ईस्ट में भयंकर होती है, भयंकर होती है। ईस्ट मतलब शराब बनाना है, दारू बनाना है, ब्रेड बनाना है। बेकरी इंडस्ट्री में ईस्ट का बहुत ज्यादा यूज होता है। और बडिंग जो होता है ना, बड़ा सिंपल मेथड है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को, उसमें करना ही क्या है, माइटोसिस डिवीजन करो, छोटू सा बड बनाओ, बड जमीन में गिरा दो, नया बड बन जाएगा, मतलब नया इंडिविजुअल बन जाएगा। इसमें भी क्या है, बड़ा सिंपल, सबसे सिंपल मेथड यही होता है रिप्रोडक्शन का। तो ईस्ट और हाइड्रा बडिंग करते हैं, ये याद रखना है आपको। Now the last method of asexual reproduction is Lalla ji spore formation. चलो स्पोर फॉर्मेशन का डायग्राम हो जाए। अब मान लो मुझे खाने का मन है केक, मुझे खाने का मन क्या है, केक, ठीक है। केक की एक कटोरी बना लूं मैं, आए हाय हाय, ठीक है। तो आज मुझे बनाना है केक, ठीक है, केक बनाऊंगी मैं, या ब्रेड बना लेती हूँ, केक बना लेती हूँ, कुछ भी, ठीक है। अब बेटा ध्यान से समझना। फिर मैंने क्या किया, मैंने राइजोपस के स्पोर डाल दिए उस पर। राइजोपस क्या है, ब्रेड मोल्ड होता है, ठीक है। मैंने राइजोपस के स्पोर उस पर गिरा दिए। अब ये स्पोर क्या करेगा, ध्यान से समझना। सबसे पहले ध्यान से समझोगे तो सब समझ में आएगा, नहीं समझोगे तो मैं ब्रेड बना लेती हूँ, ठीक है। ये ब्रेड का पीस है, this is the bread piece, ठीक है। और सुनो संतानों, ये ना डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन आता है, फिर वहां में मत बोलना कि शिप्रा मैम आपने बताया नहीं था, है ना। ये ब्रेड का पीस बनाया है मैम ने, खाने का मन तो नहीं कर रहा है, सुंदर सी ब्रेड मेरी, बताना मन तो नहीं कर रहा है इतनी सुंदर, वाह ये ब्रेड का पीस मैम ने बनाया, चलो आओ। अब देखो सबसे पहले ये क्या है, राइजोपस स्पोर। पहले मैं लिख तो दूं, यहाँ पर हमारे हमने डाला चम्मच से एक राइजोपस स्पोर, ठीक है, राइजोपस का स्पोर है ये। और तुमने नहीं भी डाला होगा ना तो तुम्हारा जो आटा रखता है कुछ समय के बाद फर्मेंट होने लगता है, वो इसी की वजह से होता है, क्योंकि एनवायरनमेंट में बहुत सारे राइजोपस के स्पोर होते हैं। तो सबसे पहले होगा ये कि स्पोर जो होगा वो जर्मिनेट करेगा, और जर्मिनेट करने के बाद ये देखो ऐसा एक बैडमिंटन जैसा स्ट्रक्चर बनाएगा, ठीक है। तो सबसे स्टेप नंबर टू क्या होगा, स्पोर जर्मिनेशन। ये जो स्पोर होता है, क्या है स्पोर, अभी सब समझ में आएगा, सब समझ में आएगा। तो सबसे पहले होगा बेटा जी स्पोर जर्मिनेशन, ठीक है। स्पोर जर्मिनेशन होगा तो ऐसा बैडमिंटन जैसा स्ट्रक्चर बन जाएगा, ठीक है। और ये है स्पोर का एक न्यूक्लियस, ठीक है, ये आ गया यहाँ पे न्यूक्लियस, समझ गए बोलो, ठीक है। आ जाओ यहाँ पर भी डायग्राम देखो। तो हमने सबसे पहले स्पोर जब डाला, ध्यान से देखो ये लास्ट चीज है, स्पोर डाला तो स्पोर जर्मिनेट हो गया, जर्मिनेट हो गया, जर्मिनेट होकर ऐसा एक राउंड स्ट्रक्चर इसने बना लिया। बोलो बना लिया कि नहीं बना लिया, देखना ध्यान से। अरे यार, अरे यार, अरे यार, अरे यार, ठीक है। अब देखो ये जो डंडा है ना, ध्यान से समझना, ये जो डंडा है इसको हम कहते हैं स्पोरेंजियोफोर। क्या कहते हैं बच्चों, इसको हम कहते हैं स्पोरेंजियोफोर, ठीक है। बहुत जगह पे इसे हाइफा भी कहा जाता है। लास्ट चीज है, ध्यान से समझ लो, नहीं तो रोगे उई उई दादा ऊ दादा ई का है, ई क्या बाबा सीर है, नहीं टेंशन नहीं लेना, ठीक है। ऐसे ही बच्चों यहाँ पर भी एक स्पोर गिरा होगा तो ये भी जर्मिनेट कर लो, कर लिया जर्मिनेट, बोलो हो गया जर्मिनेट। ऐसे बहुत सारे होंगे, पर ये एक दूसरे से कनेक्टेड रहेंगे, ठीक है। इन्हें हम कहते हैं हाइफा। क्या कहते हैं बच्चों, हाइफा। समझ में आई बात? हाइफा क्या है? हाइफा कुछ नहीं होता, थ्रेड होता है। फंगस, ये देखो, ये जो है ना, ये जो चीज हम पढ़ रहे हैं, ये देखो, आ जाओ उधर, देखो ये डंडा दिख रहा है आपको, हाइफा। सारे स्पोर जितने भी फंगस बनेंगे वो एक दूसरे से अटैच होते हैं एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर से, जिसको हम कहते हैं हाइफा। हाइफा ही फंगस की बॉडी है जिसके ऊपर स्पोर बनते हैं। हाइफा क्या है बच्चों? हाइफा फंगस की बॉडी होती है। हाइफा, हाइफा क्या है बच्चों? हाइफा ये एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, ध्यान से समझो, एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है बच्चों, from which, in which, not from which, ठीक है। हाइफा एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है in which, in which spores, spores get formed. समझ आ रही है बात, क्या बोला मैंने? तो जब आप कोई भी स्पोर डालते हो तो वो जर्मिनेट होता है। जर्मिनेट हो, होने के बाद इसके ऊपर एक ऐसा सैक लाइक स्ट्रक्चर है, तो ये जो जर्मिनेट हुआ इसको कहते हैं हाइफा, और उसके ऊपर ही ये चेम्बर बनेगा। तो अगर मैं पूछूं फंगस क्या है, तो फंगस कुछ नहीं है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है जिसके ऊपर स्पर्म, स्पर्म बोल रही हूँ, स्पोर बनते हैं, और इन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, हाइफा। बस इतना याद रखना बच्चों, ये हाइफा हो गया। और सारे हाइफा एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, इसलिए फंगस जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें भी करता है। फंगस जाल जैसा फैला होता है, इस और जाल क्या है, हाइफा है, उसके ऊपर क्या लगेंगे, स्पोर, फिर वो स्पोर जमीन में गिरेंगे, वो जर्मिनेट होंगे, वो नया हाइफा बनाएंगे, समझ रहे हो? तो स्पोर गिरा, जर्मिनेट हुआ, हाइफा बना, उसके ऊपर नए स्पोर भी नए, फिर वो गिरा, ठीक है। अब ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस डिवीजन करेगा, न्यूक्लियस डिवीजन करेगा, न्यूक्लियस डिवीजन किया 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 किया, ठीक है। अब ये क्या हो गया, न्यूक्लियर डिवीजन। बोलो यहाँ क्या हो गया बच्चों, न्यूक्लियर डिवीजन, ठीक है, डन। अब इसमें आ जाओ नेक्स्ट स्टेप पे, स्टेप नंबर टू, न्यूक्लियर डिवीजन हो गया। अब इस न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या बनने लगेंगे, साइटोप्लाज्म, ठीक है। न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या बनने लगेगा, साइटोप्लाज्म। तो बेटा स्पोर है क्या, What is spore? Nucleus plus cytoplasm, this is spore. छोटे छोटे सेल मेम्ब्रेन बनने लगेंगी, ये छोटे छोटे स्पोर बन गए। बोलो स्टेप नंबर टू खत्म। अब आते हैं स्टेप नंबर थ्री में। जब लोड बढ़ेगा, जब लोड बढ़ेगा तो ये फट जाएगा भैया ना, स्पोर आपके बाहर आ जाएंगे, स्पोर आपके बाहर आ जाएंगे, स्पोर आपके जमीन में गिर जाएंगे। यहाँ पे बना देती हूँ, स्पोर आपके जमीन में गिर जाएंगे। समझ में आ रही बात, क्या बोला मैंने, फिर से समझो। हमें बनानी है कोई ब्रेड, ठीक है। हमने ब्रेड में ब्रेड, आप, आप तो मैं कहती हूँ आटा गूंथ के रख दीजिए, दो दिन बाद आटा फ्लफी सड़ जाता है ना। क्या हुआ उसमें, राइजोपस के स्पोर गिरे, ठीक है, राइजोपस के, राइजोपस के स्पोर गिरे, राइजोपस के स्पोर जर्मिनेट किए, जर्मिनेट करके वो ऊपर एक सैक लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं, और इस सैक लाइक स्ट्रक्चर का नाम क्या है, इस सैक लाइक स्ट्रक्चर का नाम होता है स्पोरेंजियम। इस सैक लाइक स्ट्रक्चर का नाम है स्पोरेंजियम, ठीक है, क्लियर है। स्पोरेंजियम के अंदर न्यूक्लियस डिवीजन बार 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 बार, क्या कहते हैं इसको हम, कैरियोकाइनेसिस। न्यूक्लियर डिवीजन को हम क्या कहते थे बताओ राजा, इसे हम कहते हैं कैरियोकाइनेसिस। सुनो, ऐसे तो नहीं लग रहा बे तुम हो बेवफा, ठीक है, तुमसे नहीं याद होगा, ऐसा नहीं है, बड़ी आसान चीज है। स्पोर गिरा, जर्मिनेट हुआ, एक सैक लाइक स्ट्रक्चर बना हुआ, क्या कहा हमने, स्पोरेंजियम। स्पोरेंजियम के अंदर क्या है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में डिवीजन होगा, बार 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 डिवीजन होगा, न्यूक्लियस बन गए, न्यूक्लियस के चारों तरफ साइटोप्लाज्म बन जाएगा, छोटी छोटी मेम्ब्रेन बन जाएंगी इनको स्पोर का। अब भैया स्पोरेंजियम की कैपेसिटी है ना, खा खा के फट जाएगा वो, खा खा के मतलब स्पोर बन बन के फट जाएगा, फटा, स्पोर जमीन में गिरे और आटे में स्पोर गिरते गए, और आपका आटा कैसा हो गया, फर्मेंट हो गया, सड़ गया, ठीक है। बेटा ये कैसे ग्रो करेंगे भैया, आपके आटे में जो कार्बोहाइड्रेट है उसको ही खा के ये जर्मिनेट कर रहे हैं, तो आपके आटे का कार्बोहाइड्रेट खत्म होता जाएगा, खत्म होता जाएगा, और आपका आटा फर्मेंट होता जाएगा, सड़ जाएगा। ये फर्मेंटेशन प्रोसेस है। देखो तो ये देखो हाइफा, स्पोरेंजियम, स्पोर्स, फिर ये स्पोर जमीन में गिरेंगे और फिर नए स्पोरेंजियम बनेंगे, ये नई बॉडी बनेगी, ठीक है। तो ये फंगस की पूरी बॉडी है, फंगस की पूरी बॉडी हाइफा की बनी होती है। हाइफा क्या है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जिसके ऊपर क्या बनता है, स्पोर, ठीक है। During the spore formation, spore formation में कुछ डिटेल लिखना है क्या हमको, ठीक है।
देखो बच्चों, तो स्पोर्स जो है एक सैक लाइक स्ट्रक्चर के अंदर बनते हैं जिनको हम कहते हैं स्पोरेंजिया, ठीक है। स्पोर एक सिंगल, एक सिंगल रिप्रोडक्टिव यूनिट है। स्पोर सिंगल भी हो सकता है, बहुत सारे सेल्स का भी हो सकता है, ठीक है। और ये क्या करता है, पेरेंट सेल से निकला, फटा स्पोरेंजियम, स्पोर निकला, फिर जर्मिनेट हुआ और नया इंडिविजुअल बना सकता है। Reproduction by the formation of spore is a very common asexual reproduction in some bacteria and most of the fungi. Generally fungi में होता है spore formation. During the formation of spore, fungus develop and enlarge sporangium. Spore गिरा, एक बड़ा सा सैक बना स्पोरेंजियम। न्यूक्लियस स्पोरेंजियम के अंदर बार बार डिवाइड होता है। फिर उसके बाद न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या बनता है भाई, साइटोप्लाज्म बनता है, और इसी को हम स्पोर कहते हैं। बेटा स्पोर क्या है, न्यूक्लियस प्लस साइटोप्लाज्म is spore, ठीक है। अब ये स्पोर जब मैच्योर हो जाते हैं, छोटी सी मेम्ब्रेन बन जाती है, तो वो स्पोरेंजियम फट जाता है और आपके स्पोर वापस से जमीन में गिर जाते हैं, एनवायरनमेंट में उड़ने लगते हैं। तो इसको हम कैसे याद रखेंगे, रम पम पम रम पम पम रम पम आर एम पी, ठीक है, रम पम पम रम पम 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 पम, Rhizopus Mucor and Penicillium. Penicillium antibiotic होती है, राइजोपस याद रखना, ब्रेड मोल्ड कहते हैं इसको हम लोग, ब्रेड मोल्ड। फिर से समझा दूं, बोलो फिर से समझाऊं क्या, बोलो फिर से समझाऊं क्या राजा, बोलो समझाऊं क्या, नहीं समझाने की जरूरत होनी चाहिए। एक स्पोर था, एयर में गिर रहा था, मेरी मम्मी ने आटा गूंद लिया, भूल गई रोटी बनाना, राइजोपस आ गया, जर्मिनेट हुआ, जर्मिनेट होकर एक लार्ज स्ट्रक्चर बनाया, इसको स्पोरेंजियम कहते हैं। स्पोर का न्यूक्लियस उसके अंदर है, न्यूक्लियस डिवाइड होगा, न्यूक्लियस के चारों तरफ साइटोप्लाज्म बनेगा, स्पोर बन जाएगा, इन स्पोरेंजियम फटेगा, फिर से स्पोर उस आटे में गिरेंगे। अब ये जर्मिनेशन के लिए वो क्या यूज कर रहा है, आपके आटे का कार्बोहाइड्रेट, इसलिए आपका आटा का कार्बोहाइड्रेट टूटता जा रहा है, टूटता जा रहा है। और आपको मैंने रेस्पिरेशन में क्या पढ़ाया था कि कार्बोहाइड्रेट टूटता है तो क्या बनता है राजा, अल्कोहल, ठीक है, अल्कोहल बनता है। अल्कोहल बनेगा तो आपके आटे से बदबू आने लगेगी, पर उसे बड़ा मजा आ रहा है क्योंकि वो तो आपका कार्बोहाइड्रेट खा ही रहा है ना आटे का। फिर आपकी मम्मी बोलती चल बेटे तेरे लिए रोटी बना दूं, फिर वो कहता है क्या यार मम्मी यार दोबारा आटा सान लो यार, क्या कर रही हो यार, है इतनी गंदी रोटी खिलाओगी। पर मम्मी सोचती कि आटा वेस्ट ना हो तो खिला देती है बच्चों को, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। अब आ जाओ बेटा जी, अब अपने अपन लोगों ने एक चार्ट बनाया था जिसको मैंने कहा था कि अपन लोग इसको लास्ट में कंप्लीट करेंगे, कंप्लीट कर लें, बोलो तो, बोलो तो कंप्लीट कर लें। कहाँ है वो चार्ट, कहाँ है वो चार्ट, कितना लिखती हूँ यार मैं, सोचती हूँ कभी कभी। आ जाओ तो बेटा जी, फिजन के दो टाइप हम लोगों ने पढ़े, ये मेरे साथ रिवाइज करते जाइए। फिजन के दो टाइप हमने पढ़े, number one is the binary, ठीक है, number two is the multiple. Number देखो वायरल फीवर की वजह से कोहनियां दर्द हो रही है। Number two is the multiple. Binary में हमने क्या पढ़ा, बाइनरी में हमने एग्जाम्पल पढ़ा अमीबा, और बोलो क्या पढ़ा, युगलीना, युगलीना, और क्या पढ़ा, पैरामीशियम, ठीक है, पैरामीशियम, और पढ़ा लेशमानिया, लेशमानिया, ये हमने पढ़ा बाइनरी फिजन में। मल्टीपल फिजन में बेटा जी हमने पढ़ा प्लाज्मोडियम, ठीक है, बडिंग में हमने पढ़ा हाइड्रा, ठीक है, और क्या पढ़ा? ईस्ट। रीजनरेशन में हमने पढ़ा प्लेनेरिया, ठीक है, और क्या पढ़ा? स्किन, और क्या पढ़ा? लिवर, और क्या पढ़ा? लिजर्ड टेल, लिजर्ड टेल, ठीक है, लिजर्ड स्टार लिख रही हूँ, देखो तो लिजर्ड टेल, हाय रे हाय। बहुत ही आसानी से ये टॉपिक हम लोग कंप्लीट करते हुए नोट्स आपको मिल जाएंगे। एंड स्टारफिश की आर्म, स्टार्स फिश आर्म, ठीक है। फ्रेगमेंटेशन हमने किस में पढ़ा? स्पाइरोगायरा, ठीक है। और स्पोर फॉर्मेशन न न न न न, ठीक, राम लिख दिया मैंने, यहाँ पे होना चाहिए रम पम पम रम पम पम रम पम रम पम पम पम, ठीक है, राम से याद रखना। राइजोपस, राइजोपस, म्यूकर और पेनिसिलियम। लो बेटा, डन हो गया। ये एग्जाम्पल हमने आज की क्लास में की है। डन हो गया? बोलो मजा आया कि नहीं आया? मजा जीवन में कम नहीं होना चाहिए बेटा, है ना, मजे में कोई कमी नहीं होनी चाहिए जीवन में। देखो कितना पढ़ा है यार, हाथ टूटने लगे मुझे पढ़ा पढ़ा के यार, अभी नीट वालों को भी पढ़ाना है, क्या करूं, हौले हौले जो मेरा दिल गा रहा है। सो बच्चों, we have learn what, आज हमने क्या क्या सीख लिया बताओ। आज हमने मेथड ऑफ Asexual Reproduction पूरे कंप्लीट किए, अब बचा वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, वो अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे। बताओ मजा आया कि नहीं आया? मजे में कोई कमी नहीं होनी चाहिए मैडम, भले, अ, पढ़ा पढ़ा के मर जाए, वायरल फीवर जो है उनके दिमाग में चढ़ जाए, पर पढ़ाती वो रहेंगी, ठीक है। So this is all about the Asexual Reproduction in the organism. I hope you learn and enjoyed the session. Next class में मिलेंगे हम वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के साथ with the plant tissue culture, उसके बाद सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो आपको मजा आया ना, बताना कमेंट सेक्शन बताना, आग लगी कि नहीं लगी। सेशन को शेयर करो यार, किसके साथ पढ़ रहे हो, बाप ऑफ द बायोलॉजी, याद रखना। लोग मुझे माता कहते हैं पर सब मान लो तुम तो। Thank you so much.